उसका लिखा और मेरे बीच कुछ नहीं।
हम्म।
किसी ने मुझे बोला आप लेखक हैं और मुझे उसी वक्त लिखना छोड़ने की इच्छा थी।
आप लगातार ट्रेवल करते हैं और उस बीच में लिख भी लेते हैं, फिर आप लौट कर एक्टिंग भी कर लेते हैं, है ना?
हम्म।
तो मानव पूछ रहा था कि उनसे पूछिएगा कि आपका कोई जुड़वा भी है क्या?
<laughs> और मैं इतना ज़्यादा Writing मिस करूँगा कि मेरे को सपने आने लगेंगे कि मैं लिख रहा हूँ, मैं लिख रहा हूँ और मैं बोलता रहता हूँ यार मुझे लिखना है यार, मैं मैं मिस कर रहा हूँ सुबह उठ के लिखना। वो आदमी नहीं बनना चाहता जो एक दिन काम करते करते मर गया। मेरा कोई इच्छा नहीं है कि मैं किसी के लिए काम, मेरी कोई इच्छा नहीं है कोई फिल्म करके आप लोगों को एंटरटेन करूँ या ना। जब बम्बई में आया तब तब इतना खाली वक्त था और चौल में बैठे हैं, पेट में खाना नहीं है और समझ नहीं आ रहा क्या करें, कहीं जाएंगे तो पैसे खर्च हो जाएंगे। एक बार पता है चेखव ने क्या बोला, आह मेरे को लगता था कि कितनी अच्छी बात है। तो ऐसी बातें ना मुझे अद्भुत अट्रैक्ट करती थी। और एक अफगानी रिफ्यूजी चोरी से जर्मनी घुस रहा है और वो मेरी बगल वाली सीट पे आके बैठता है, बात करना चालू करता है। तो मुझे क्या लगता है कि मैं बहुत लकी हूँ जब मैं लिख रहा हूँ, ट्रैवल कर रहा हूँ।
कि आपने फ़ोन किया, उन्होंने उठाया और आप समझ गए कि उधर वही हैं। बहुत प्यारी आवाज़ थी जैसा आपने कहा, और आपने कहा I love you और फ़ोन रख दिया।
मेरी माँ अद्भुत है। मैंने त्रासदी की है, मैंने इतनी किताबें लिखी हैं, उसमें इतनी माँ को कई बार मैंने पूरी तरह विलन बताया, कई बार माँ का अफेयर बताया, कई बार माँ को लेस्बियन बताया है, कई बार मैंने क्या क्या नहीं कर दिया।
हम्म हम्म हम्म
मेरी माँ सब पढ़ती हैं और इतनी अद्भुत है, फ़ोन करके बोलती है यार ये वाले हिस्से अच्छे थे, ये वाले हिस्से में बहुत मज़ा आया, ये नहीं समझ में आया मुझे।
हम्म हम्म। और जब आप एक कवर के लिए कपड़े उतार देना चाहते थे सारे, क्या बोलनी थी?
अब भैया आपको कुछ अच्छा ही करना पड़ेगा तभी आप मुझे एंटरटेन कर पाओगे, और मुझे भी कुछ अच्छा ढूंढना पड़ेगा जो मुझे नया,
मेहनत दोनों तरफ से होगी। आप पे एक आरोप है, आप अपने पात्रों को उनकी प्रेमिकाओं से दूर कर देते हैं।
मतलब अस्पताल में जा रहे हैं उनके साथ, आपको पता ही नहीं आप हिस्सा हो कि आप दर्शक हो, आप जी रहे हो और आप भागना भी चाहते हो और आप सोच रहे हो कि मैं किसी बहुत ही प्राइवेट, किसी और की प्राइवेट जगह पे खड़ा हूँ और आपको लगता है कि मैं उस सबको अपवित्र कर रहा हूँ अपने सोचने से, और आप उसको सोचना अपना ठीक करना चाहते हो कि ये क्या सोच रहा हूँ मैं, मैं अभी भी लिखने के बारे में सोच रहा हूँ, अभी मैं सोच रहा हूँ वो इसको लिखूंगा कितना सही लगेगा।
हम्म हम्म। मैंने पिछले एपिसोड में भी कहा था कि जब कोई यहाँ हमारे साथ होता है तो मैं सोचता हूँ कि अच्छे अच्छे शब्दों से उसका परिचय कराऊं, ताकि सबको समझ में आए कि कौन हमारे साथ बैठा है, किससे हम बात करने वाले हैं। और इसलिए नहीं कि जो सामने बैठा है उसे थोड़ी हवा दी जाए, बल्कि इसलिए भी कि सच में उस इंसान के पास हमें कहने बताने को बहुत कुछ है। तो एक भूमिका बन जाए, आपको समझ में आ जाए कि किससे बात होने जा रही है। तो ये संकट पिछली बार भी था, ये संकट आज और गहरा गया है, क्योंकि जो मेरे साथ हैं उनके बहुत सारे परिचय हैं।
और वैसे परिचय के मोहताज भी नहीं, अक्सर बड़े लोगों के परिचय में ऐसा कह देते हैं। हमारी नज़र में वो बड़े हैं क्योंकि हमारा उनका इंटरेस्ट और इस न्यूज़ रूम में बहुत सारे लोगों का इंटरेस्ट बहुत मिलता जुलता है, तो हमारी नज़र में वो बड़े हैं क्योंकि उस इंटरेस्ट में वो थोड़ा सा दो कदम आगे चले गए हैं। पढ़ते तो हैं ही, अब लिखते भी हैं। दस बारह किताबें तो उनकी आई चुकी हैं और मेरे सामने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस ही रखी हैं। manav कौल जो कभी एक्टर हैं, कभी वो डायरेक्टर हैं, कभी यायावर हैं, बहुत गहन पढ़ने वाले हैं, खोजने वाले हैं, एकांत प्रिय हैं, तैराक भी थे एक समय, और कभी-कभी बिजनेसमैन भी हैं, मगर ज़्यादातर वक्त या कहूँ होल टाइमर वो राइटर हैं और अपने आप को इसी तौर पर पहचानना पसंद भी करते हैं। और सबसे अच्छी बात क्या है कि आप कैमरे पर खूब दिखते हैं, मगर मैंने जितने लोगों से बात की उन्होंने आपको राइटर के तौर पर बखूबी पहचाना। ये नहीं कहा कि ये लिखते भी हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
थैंक यू सो मच दोस्त, थैंक यू सो मच.
और एक गजब है आपकी किताबों में बात, जो मैंने एक बार तुलना नहीं कर रहा हूँ, ऐसी बता रहा हूँ कि कमलेश्वर के कितने पाकिस्तान के लिए कही थी कि वो किसी कैटेगरी में नहीं है। कितने पाकिस्तान मालूम नहीं कि फिक्शन है, कितने पाकिस्तान पता नहीं कि हिस्ट्री है क्या है। ऐसी आपकी कुछ किताबें किसी खांचे में रखी ही नहीं जा सकती हैं। कोई नए तरह का लेखन, कोई नए तरह की शैली स्थापित करने का लोभ लालच है ये?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आ, ये बिल्कुल वैसा ही है कि जैसे आ, मैंने जब नाटक डायरेक्ट करना चालू किया था तो मैंने वो नाटक डायरेक्ट करना चालू किया जिन्हें मैं ऑडियंस में बैठ के देखना चाहता हूँ। तो मेरा कभी लोभ नहीं था कि मैं एक नाटक, मैं चाहता हूँ मैं अपने आप को एंटरटेन करना चाहता हूँ, तो मैं वो नाटक डायरेक्ट करूँ जिसकी मेरे को लालसा है देखने की। तो मैं ये वही लिखता हूँ जैसा पढ़ने की लालसा है मुझे। कोई मुझे इतना पर्सनल बात बताए, कोई मुझे इतनी निजी तौर पे इतने गहर में ले जाके, एक तरीके का माफ़ीनामा है कई जगह तो, एक तरीके का गिल्ट है कई जगह तो, एक तरीके की ऐसी बातें हैं जो, जैसे मैं अभी बात कर रहा था मानव से, एक और आपके यहाँ मानव है, उसने टूटी हुई बिखरी हुई पड़ी है मेरे और मेरे लिए वो बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट है हिंदी में, क्योंकि एक तरह का एरोटिका लिखना अपने आप में ही एक आ, अलग बात है, और उसको बिल्कुल उतने खुलेपन से लिखा है कि मैंने एक वर्ड भी नहीं एडिट करने दिया किसी को भी, ना किसी ने किया ना मैंने करने दिया, क्योंकि मैं चाहता था कि वो पूरी तरह वैसा ही आए जैसा मैं चाहता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हिंदी में इस तरीके का लेखन आए, इस तरीके की गहरी बातें आए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और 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 आपको पता है एक अद्भुत बात जो मुझे लगती है जब मैं खुद भी पढ़ रहा होता हूँ, जैसे मैं अभी आजकल कार्ल ओवे किनोस्कर को पढ़ रहा हूँ, नॉर्वेजियन राइटर हैं, उनके पीछे पढ़ा हूँ मैं खुद तो बहुत बुरी तरह। तो जब मैं पढ़ रहा होता था उनकी किताब, और तो मैं बीच में ना एक होता है थर्ड आई से आप देखते हो अपने आप को, तो मुझे लगा ये कितना ज़्यादा निजी कार्य है उसका लिखा और मेरे बीच कुछ नहीं, कुछ नहीं।
हम्म। हम्म।
तो मतलब हर आदमी किताब के साथ अकेला है। तो जब आपको इतनी बड़ी लिबर्टी है कि एक आदमी आपकी किताब के साथ अकेला है और आपको अपना वो पूरा समय दे रहा है, कितनी बड़ी ज़िम्मेदारी है बात। और ऊपर से अगर आप उसको वो नहीं देते हो जिसकी उसने कल्पना नहीं की थी कि ये क्या लिखा है, तो आपके एक और किताब लिखने का कोई मतलब ही नहीं है। तो मैं चाहता हूँ कि मैं ऐसी किताब लिखूँ जिसमें उसकी निजता में मैं उसका सबसे अच्छी विस्पर वाली आवाज़ जो वो सुनना चाहता है इस वक्त।
हम्म।
तो इसलिए भी लिखे में बहुत मेहनत है, लेकिन वो मेहनत दिखनी नहीं चाहिए, वो लगना चाहिए सरल लिखा, लेकिन मेहनत बहुत है।
हम्म सरस है।
<laughs>
किताब पर तो बहुत सारी बात करनी है, पर किसी ने मुझे सुझाया था कि उनसे पहला प्रश्न ये कीजिएगा कि वो खोज क्या रहे हैं।
बड़ा अच्छा सवाल है भाई, ये तो मूल प्रश्न है जिससे हम सब जूझते हैं कि हम कर क्या रहे हैं, हम खोज क्या रहे हैं।
हम्म।
मुझे लगता है कि एक, एक, एक स्थिति होती है जो डोंट नो की स्थिति होती है ना, I don't know, I don't know, वो कहाँ ख़त्म होती है पता है? वो ख़त्म होती है इट डजेंट मैटर। तो I don't know की खोज जो है और उस स्थिति पे बने रहना बहुत सुंदर है, क्योंकि जहाँ मुझे पता लग गया ना कल क्या होने वाला है, उससे बोरिंग कोई लाइफ नहीं है। और द मोमेंट I know कि अगर पता भी लग गया इट डजेंट मैटर, मैंने किताब लिखी और नहीं भी लिख पाता तो इट डजेंट मैटर, तो end of the day it doesn't matter. So अभी जो हो रहा है वो बहुत अपने आप को एंटरटेन करने के लिए, because I want to live a very entertaining life, I want to, मतलब मुझे पूरे समय लगता है कि मैं जब सुबह उठूँ तो वो मुझे सुबह बहुत अच्छी लगती है, तो मैं चार साढ़े चार पाँच बजे उठता हूँ रोज़। तो मैं उठते ही
मैंने सुना था आप जल्दी सो जाते हैं, मतलब दस बजे तक, और सुबह जल्दी उठते
दस साढ़े दस बजे सो जाता हूँ, ग्यारह बजे। तो मैं जब उठता हूँ तो, तो पहले तो सीधा कॉफ़ी दिमाग में रहती है और लैपटॉप, कि मुझे कैसे भी वहाँ तक गर्म कॉफ़ी के साथ एक म्यूज़िक के साथ पहुँच जाना है। अब मैं लिखूंगा नहीं लिखूंगा अलग बात, लेकिन just the excitement to get up and look forward to that moment, वो उस, उसके लिए अपनी जान हाजिर है मेरी। <laughs> तो इत-, इससे ज़्यादा सुख नहीं चाहिए मुझे।
हैं।
मैं लिखूंगा नहीं लिखूंगा डजेंट मैटर, बट वो है कि to look forward to the day, to the morning, that's it. इतना ही है बस, छोटे छोटे में, छोटे छोटे में जितना जी सकूँ।
मैंने अभी परिचय में बहुत कुछ कहा, कम ही कहा, लेकिन उसमें बहुत सारे परिचय थे छिपे हुए। और शुरू में तैराक, फिर छोटे छोटे बिजनेस। देखिए, जब हमारा जीवन शुरू होता है हम सब छोटे मोटे प्रयोग करते हैं, हम खोजते हैं कि हम ये हैं कि हम वो हैं, और फिर एक क्लैरिटी आती है एक उम्र में कि अब हम ये हैं, या फिर दूसरी तरह की क्लैरिटी आती है कि अब भाई हम यही करें, कुछ और कर भी नहीं सकते, अफोर्ड भी नहीं कर सकते।
बिल्कुल। हम्म।
अभी किस स्टेज पर हैं आप?
इस क्लैरिटी के मामले में?
मेरे को लगता है कि ये मैं बड़ी अद्भुत स्टेज पे हूँ, क्योंकि अभी किसी ने मुझे बोला आप लेखक हैं, और मुझे उसी वक्त लिखना छोड़ने की इच्छा थी। आ, क्योंकि आप कैसे बताऊं कि मैं कुछ होना चाहता हूँ, ये एहसास बहुत अद्भुत है, रादर देन उसका हो जाना। तो तो मैं अभी भी लेखक होना चाहता हूँ, मुझे अच्छा लगता है।
हम्म।
आपने अगर मुझे बोल दिया आप लेखक हैं, तो मुझे लगता है कि अरे ये तो बहुत सस्ते में लाइफ निपट गई। मतलब ऐसा नहीं कि लेख, लेखक नहीं, लेखक सस्ता है, बट
क्या बन गया ऐसा लगता? हम्म। हम्म।
मतलब मुझे नहीं पता है वाला जो आइडिया है, मुझे अच्छा लगता है कि अब जैसे मैं अभी अभी मैंने आठ महीने पहले टेनिस खेलना शुरू किया है और मैं टेनिस के प्रेम में हूँ इस वक्त, और मैं सिर्फ मेरे पूरे यूट्यूब पे टेनिस के वीडियो हैं, टेनिस के लोग हैं, टेनिस की बातें हैं, मैं फेडरर को सुनता रहता हूँ नॉन स्टॉप।
हम्म।
तो अब लगता है कि यार मैं टेनिस का बहुत बड़ा उस्ताद हो सकता हूँ और मैं वैसे ही खेलता हूँ। लेकिन लेकिन यह है कि वो सब इच्छाएं हैं। वैसी अभी भी इच्छा है कि मैं एक दिन लेखक हो जाऊंगा।
हम्म।
आ, मैं हूँ कुछ, मेरे को कोई इंटरेस्ट नहीं है उसके होने में।
आपने कई जगह कहा है कि मैं कहीं का नहीं हूँ।
हाँ,
ये त्रासदी बहुत सारे बच्चों की होती है जिनके माता पिता पलायन करते हैं, उनकी भी, और एक होता है मर्जी से कहीं का ना होना, और एक इस तरह की त्रासदी होती है। आपके साथ क्या घटा?
मेरे साथ शायद ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज था कि मैं अपने आप को पूरी तरह कहीं का पाता नहीं हूँ।
हम्म। हम्म।
तो मेरा किसी भी तरीके का हो जाना, जैसे मैं जब मैं पेरिस में था तो मुझे लगा कामू और मैं साथ ही यहाँ आए थे और स्ट्रेंजर हमने, जब वो यहाँ स्ट्रेंजर लिख रहा था, मैं बहुत दूर कितना दूर होता है लिख रहा था, आसपास ही था सब कुछ। आ, तो आप ना किसी का होना बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं करता। और जो जैसे पलायन के बाद के जो बात है, मुझे हमेशा लगता है कि आ, एक है बोरोड हिस्ट्री जो मैं पढ़ के कि ये मेरी हिस्ट्री है, और एक है मेरी जी हुई हिस्ट्री जो मैंने जी है।
हम्म।
मेरी जी हुई हिस्ट्री बहुत अद्भुत है और मैं उस पर रहना चाहता हूँ। मेरे जिए हुए में अद्भुत लोग आए और मुझे जितना प्रेम मिला है, जितने लोगों ने सपोर्ट किया है, तो मेरी हिस्ट्री बहुत सुंदर है। उसमें पलायन भी है, उसमें आ, मेरा होशंगाबाद छोड़ना भी है, उसमें मेरा भोपाल छोड़ना भी है, उसमें जब मैं यूरोप में रहता हूँ तो मुझे लगता है कि मैं यहीं पला बड़ा था, असल में ये बात किसी को पता नहीं है क्योंकि इतना ज़्यादा मैं यहाँ का हूँ। लेकिन वहाँ से निकलता हूँ तो लगता है नहीं नहीं बम्बई बुला रहा है, तो मेरा घर तो बम्बई है। तो कितनी अच्छी बात है, जैसा देश वैसा भेष।
हम्म। कश्मीर छूट गया था आपसे।
हम्म।
हम्म, बचपन आपका वहीं गुजरा?
मैं पैदा हुआ हूँ और छोटी स्कूल वहाँ हुआ, बारामूला में, हाँ, खोजाबाग।
बारामूला में। हम्म। और कितनी उम्र थी जब आप आ गए थे होशंगाबाद?
आई थिंक हम दस बारह साल हुआ, पंद्रह साल, बारह साल।
यादें हैं वहाँ की?
बहुत मैं मैं बचपन पूरा एकदम पिक्चर की तरह मैं पेंट कर सकता हूँ एक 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 फ्रेम।
हम्म।
मैं इतना ज़्यादा याद है मुझे सब कुछ, और ज़्यादातर जगहें याद हैं।
हम्म।
लोग मैं भूल जाता हूँ, आज भी मैं चेहरे भूल जाता हूँ, लेकिन जगहें मैं, मेरा वो है पिक्चर परफेक्ट, मैं उसको पेंट कर सकता हूँ सारी चीज़ों को।
वैसे तो आपके इंटरव्यूज़ बिखरे पड़े हैं, पर फिर भी ये पूरा जो podcast है वो एक तारतम्य में बंधा रहे, इसलिए बीच बीच में कुछ ऐसे सवाल पूछूंगा जो आपने पहले भी जवाब दिए होंगे, भले आप संक्षेप में बताना चाहें। तो एक प्रश्न उस सिलसिले में ये है, कश्मीर आपने दस साल की उम्र में छोड़ा, हालात क्या थे?
हम्म। हालात वही बिगड़े हुए, तो उस समय उतने बिगड़े नहीं थे हालात, लेकिन वो बिगड़ते चले गए थे।
ये नाइन्टीज़ था।
एटीज़ का एंड था करीब, एटीज़ का मिडिल और एंड।
अच्छा।
लेकिन फिर मेरे फादर, जब मेरे फादर वहीं थे, हम लोग आते जाते रहते थे, क्योंकि मेरी नानी की तबीयत बहुत ख़राब थी, तो उनके कारण हमको थोड़ा कुछ पहले आना पड़ा। तो वो एक तरह से ब्लेसिंग हो गई, हम यहाँ आए थे कि उनकी तबीयत ठीक हो जाएगी थोड़ा पहले, मैं और मामा, लेकिन फादर नहीं आए थे, तो हम वापस जाते रहते थे।
अच्छा, पहले ही आ गए थे। हम्म।
और फिर अचानक ही वहाँ के हालात इतने बिगड़ गए कि फादर ने कहा कि यहाँ तो बहुत कुछ हो रहा है, तो मैं रुक जाऊँ, मैं रिटायरमेंट ले रहा हूँ, I think हमको वहीं आना पड़ेगा कुछ समय के लिए, जब तक यहाँ ठीक नहीं हो जाता सब।
हम्म।
उसमें वो फंस गए वहाँ, और फिर बड़ी मुश्किल से उनको निकल निकल पाए, और जैसे कैसे आए तो फिर होशंगाबाद हमारा घर हो।
होशंगाबाद क्यों चुना, कोई खास वजह?
मेरी माँ वहाँ की है, ननिहाल है।
अच्छा, ननिहाल है आपका।
तो वो तो एक था कि एक कमरे का घर बचा था, बाकी सब किराएदारों ने ले चुके थे, तो वो एक कमरा हमारे पास बचा था। तो मेरा पूरा बचपन एक ही कमरे में गुजरा है, जैसे मम्मी पापा मैं मेरा भाई से लाइन से सोते थे।
एक भाई हैं आपके?
एक बड़ा भाई है, अद्भुत है, <laughs> वो एयरटेल में जॉब करता है, इंदौर में रहता है।
हम्म हम्म। अच्छा, और फिर आप होशंगाबाद में ही तैर रहे थे?
नदी थी, नदी के किनारे आप पले बड़े हो तो अद्भुत, इसलिए नदी हर किताब में है मेरे, क्योंकि नदी, आप नदी कैसे, पानी अगर अगर आपके अगल बगल है, और जैसे जैसे अगर आपने बरगद के नीचे बैठे हो आप दोपहरों में, या आपने पीपल के पेड़ की छाया तले आपने खाना खाया है, तो पीपल का पेड़ बरगद आपके लिखने में आएगा ही आएगा।
हम्म। बहुत है। नहीं नहीं।
जबकि आपको पता है मैं देवदार बहुत ज़्यादा लिखता हूँ, क्योंकि मैं देवदार मिस करता हूँ, और जब मैं देवदार को जाके देखता हूँ लगता हाँ इसी को तो मिस करता हूँ, तो मुझे सब फादर लगते हैं वो देवदार को देख के ना ऐसा लगता है, क्योंकि वो मेरी शायद इमेज है कश्मीर की देवदारों की, जो मैं मिस करता था, जबकि मैं देवदार को उतना जिया नहीं है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब मैं पहाड़ बहुत जाता हूँ तो मैं वहीं ज़्यादा रहना चाहता हूँ जहाँ देवदार हैं, लैंडौर जैसे तितली में, तो देवदार के अगल बगल रहना मुझे अच्छा लगता है।
हम्म। पहाड़ ही ज़्यादा जाते हैं, समंदर कम।
हाँ, संबंध ही नहीं है समुंदर से ना, बन नहीं पाया। आ, कोशिश की है, लेकिन लेकिन जैसे हमारा समंदर है, जैसे गोवा है बम्बई के पास, तो मैं जितनी बार भी गोवा गया हूँ, इस बार मैंने गोवा में रह के लिखा है कुछ, लेकिन गोवा वैसे जा जाते समय एक एक, एक तरीके की एनर्जी है गोवा में ना, कि आपको कुछ कर देना है यहाँ, आपको एंजॉय करना है, समथिंग कुछ है, आ, आए हो तो कुछ करो।
हम्म। आए हो तो कुछ करो।
पहाड़ कुछ नहीं करता है, पहाड़ स्थिर खड़ा है, तो वो मुझे उसकी स्थिरता में बहुत कुछ दिखता है।
वो ऐसा कुछ भी है कि पहाड़ इतना विशाल है कि अपनी सूक्ष्मता का एहसास होता है,
वो भी है, एकदम है। और दूसरा ये भी है कि और पहाड़ को आप एक ही पहाड़ के सामने आप, मैं एक महीने रह चुका हूँ, रह चुका हूँ कई बार एक ही पहाड़ के सामने, लेकिन वो इतना बदलता है दिन भर।
या नीरवता। पहाड़ तो दिन भर में कई बार बदलता है।
हाँ, तो सुबह आप बारिशों में रहो पहाड़ पे, आपको लगेगा कि ये सब ऐसा कुछ है कि आपके लिए कोई कोई जादूगर खड़ा और बोल रहा है कि now see this, ये आए बादल, अभी ये देखो, अभी आप ऐसे देख रहे हो कि क्या हो रहा है।
हम्म। लैंडस्केप बदलता है, पेंटिंग है अलग।
हाँ,
आप पेंटिंग भी करते हैं ना?
करता था मैं कुछ समय की, लेकिन बम्बई के इतने छोटे घर हैं कि कर दो पेंटिंग, रखोगे कहाँ?
हम्म।
तो मैंने बंद कर दिया पेंटिंग करने के। मैंने कहा अरे कर तो दूंगा लेकिन रखूंगा कहाँ इनको। <laughs> ऐसा।
आप लगातार ट्रेवल करते हैं और उस बीच में लिख भी लेते हैं, फिर आप लौट कर एक्टिंग भी कर लेते हैं, है ना?
हम्म।
तो मानव पूछ रहा था कि उनसे पूछिएगा कि आपका कोई जुड़वा भी है क्या?
<laughs> नहीं नहीं, मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम है, क्योंकि एक्चुअली मुझे बहुत लेट समझ में आई ये बात कि आ, यात्रा जो कि सोलो ट्रैवल करता हूँ तो मेरे पास बहुत टाइम, खाली समय, और मैं सुबह सुबह उठ जाता हूँ, पार्टी करता नहीं हूँ, कुछ पब ऐसा कुछ जाता नहीं हूँ।
ऐसे पढ़ के तो लग रहा था आपके यात्रा वृत्तांत कि आप रोज़ चाहते हैं कि रोज़ शाम नए लोगों में, अजनबियों में, बियर में, बार में अच्छी बातें हों, लेकिन जब मैं पढ़ रहा हूँ तो पता लग रहा आप सुबह उठ जा रहे हैं। तो मैंने कहा यार ये तो बड़ी मुश्किल बात है।
हाँ नहीं, मैं क्यों क्योंकि बड़ा मुश्किल है कि मैं कहीं भी, जैसे मैं अभी स्कैंडिनेविया था दो महीने, मैं वहाँ साढ़े चार बजे रोज़ उठ जाता था और सुबह से लेके दस बजे तक मेरा लेखन ख़त्म हो जाता था, जितना मेरे को लिखना है।
हम्म।
और वो एक कॉफ़ी हाउस था, वो जो छः बजे खुलता था, तो उसका पहला ग्राहक मैं होता था। कई बार मैं ही कुर्सियाँ जमा रहा होता था, तो मैं जैसे ही आता था तो oh God he is here the Indian guy. <laughs> तो मैं कुर्सी, और फिर मैं सुबह से लिखता था उनके यहाँ ग्यारह बजे तक, दस बजे तक, फिर पूरा दिन मेरा है।
हम्म।
फिर आप पढ़ो, घूमो, मिलो, और शाम तक छः बजे तक फिर किसी पब में बैठ जाओ।
हाँ, देखिए इस यायावरी में भी एक अनुशासन है, तब ये संभव है कि आदमी इतने काम एक साथ कर ले।
हाँ, लेकिन अनुशासन बंदिश वाला नहीं है, इसी में ही मज, इसी में मज़ा आता है, आरोपित नहीं।
नहीं, आपने अपना खुद बनाया है, हाँ, आरोपित नहीं है वो।
और दूसरा ये भी कि मुझे पता है मैं सुबह बहुत अच्छा लिखता हूँ, एक खुलापन रहता है मेरे अंदर, और आवाज़ें भी नहीं है, कुछ नहीं है, और वो बहुत पता नहीं सुबह मेरे को बहुत अद्भुत लगती है।
हम्म।
वो उसमें पता नहीं क्या क्या हो रहा होता है। मैं रात रात में मैं कुछ और कर सकता हूँ, लिखे को ठीक कर सकता हूँ, ये कर सकता हूँ, या थोड़ा बहुत जोड़ सकता हूँ, लेकिन जो मुख्य लिखा है वो सुबह का ही लिखा है।
हम्म।
ऐसा है।
एक्टिंग फिर कर लेते हैं, इस बीच में स्क्रिप्ट कब पढ़ते हैं, फिर रिहर्सल कब होती हैं? मैं कहीं पढ़ रहा था रिहर्सल करते हुए आप जोन आउट भी हो जाते हैं, ऐसा कुछ भी है?
जोन आउट मतलब? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं।
हम्म?
<laughs> जोन आउट नहीं नहीं, जोन आउट क्योंकि जब एक्टिंग करता हूँ ना, तो क्योंकि मैं इतना मिस करता हूँ एक्टिंग कि जब मैं एक्टिंग करता हूँ तब कोई बता नहीं सकता है कि इसने कोई भी किताब लिखी होगी। मैं इतना एक्टर होता हूँ उसमें, क्योंकि मैं बहुत, आप कोई भी चीज़ करो ना जिसको मिस करो तो आप एकदम ऐसे करते हो चाव से, तो मैं इसलिए कम एक्टिंग करता हूँ।
हम्म।
और फिर एक्टिंग करते समय एक बहुत अद्भुत बात है कि जब मैं अभी जैसे एक प्रोजेक्ट करने वाला हूँ मैं, उसमें तीन महीने दिए हैं मैंने उनको, तो वो तीन महीने मैं सिर्फ पढ़ूंगा, मैं लिखूंगा एक शब्द भी नहीं।
हम्म।
और मैं इतना ज़्यादा राइटिंग मिस करूंगा कि मेरे को सपने आने लगेंगे कि मैं लिख रहा हूँ, मैं लिख रहा हूँ। और मैं बोलता रहता हूँ यार मुझे लिखना है यार, मैं मैं मिस कर रहा हूँ सुबह उठ के लिखना, और मैं नहीं लिखता हूँ। फिर जब उसके बाद शायद मैं इस बार इटली जाऊँ तो मैं जाऊँ, फिर जो लिखने में मज़ा आएगा, उफ।
चाव के साथ फिर टूट पड़ता।
क्योंकि वो आपको मिस करना ही पड़ेगा जीवन में। मतलब मैं मैं जॉब नहीं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि एक संबंध है जिसको आप मिस करके फिर प्रेम में पड़ते हो वापस, फिर फिर प्रेम में पड़ते हो, तो मज़ा आ जाता है।
लेकिन मुंबई में लगातार ना रहना, मुंबई के बाहर बीच बीच में इतने लंबे वक्त तक निकल जाना, इससे कहीं एक कंटिन्यूटी पर असर पड़ता है क्या कभी कभार?
हाँ, मैं किसी की सुनता नहीं हूँ ऐसा।
हम्म।
ये जो बोलते हैं ना कि यही तो वक्त है, कर लो, अभी तो समय है, कर लो, हैं?
हम्म। हम्म। अपॉर्चुनिटीज हैं तो कर लो।
हाँ, ये जो पुड़िया देते हैं ना नसीहतों की, उनको मैंने बहुत पहले फाड़ के फेंका हुआ है।
हम्म।
मुझे कोई उसका मत, मुझे लगता है कि यार जैसे पहाड़ है, अभी कुछ पहाड़ ना एक उम्र में ही चढ़ पाओगे आप, घुटने बोल जाएंगे गुरु, कमर दर्द करने लगेगी, नहीं चढ़ पाओगे। तो मैं क्यों ना चढ़ूं सारे पहाड़ जिस उम्र में मैं चढ़ सकता चढ़ सकता हूँ, जब तक मेरे में दम है। एक तो वो है, ऊपर से जैसे एक समय के बाद आपको खाना पीना भी कम करना पड़ेगा कि भाई आप ये नहीं खा सकते। तो जब अभी मैं कचौड़ियाँ पेल सकता हूँ तो काहे ना पेलूँ।
हाँ, आपको तो पसंद बहुत है।
तो मतलब मेरे को, मेरा ये बस कहने का मतलब है कि इस उम्र में जो घूमने का सुख है मैं नहीं छोड़ूंगा। और मैं जीना चाहता हूँ, मैं वो आदमी नहीं बनना चाहता जो एक दिन काम करते करते मर गया।
हाँ।
मेरा कोई इच्छा नहीं है कि मैं किसी के लिए काम, मेरी कोई इच्छा नहीं है कोई फिल्म करके आप लोगों को एंटरटेन करूँ या ना, मैं खुद एंटरटेन होना चाहता हूँ, उतना ही करना चाहता हूँ जितना मैं ज़्यादा जीऊँ। बहुत मज़े लेना चाहता हूँ मैं लाइफ की, क्योंकि एक मिली है और मैं एग्जिट कर जाऊँगा, फिर आप लोग देखना अपना।
कश्मीर में थे तो बढ़िया घूम फिर रहे थे, होशंगाबाद आए तो नदी में तैर रहे थे, फिर प्रोफेशनली स्विमिंग करने की तरफ भी गए, है ना, और लगा कि उसी में करियर बनेगा, फिर वो छोड़ दिया। इसके बाद बोर होने लगे तो मुंबई आ गए आप। मैं कुछ मिस कर रहा हूँ उसमें? यही सिलसिला है, यही है।
लब्बो लबाब तो यही है। हम्म।
मन उचट जाता है आपको जल्दी?
बहुत मैं बोर होने से बहुत घबराता हूँ। मैं मैं बहुत मैं मुझे मुझे चाहिए एक्साइटमेंट, मुझे चाहिए नया नया लेखन। जैसे पुराना मुझे कुछ याद नहीं है, मुझे जो मैं कर रहा हूँ इस समय राइटिंग, वो मेरे को अद्भुत लग रही है।
हम्म। हम्म। ये पढ़ने का शौक लगा कब?
बम्बई में लगा एक्चुअली। पढ़ता मैं नहीं नहीं पढ़ता मैं पहले भी था, लेकिन वो भोपाल में तो पढ़ता था कि लड़कियों को इम्प्रेस कर सकूं, और शुरू में इसलिए पढ़ता था, माँ पकड़ा देती थी किताब की, पढ़ ले ये, तो चित्रलेखा पढ़ ली, चंद्रकांता संतति पढ़ ली, तो ये सब पढ़ लिया छोटा मोटा।
थोड़ा लेट लगा? अच्छा। हम्म।
लेकिन जब बम्बई में आया तब तब इतना खाली वक्त था और चौल में बैठे हैं, पेट में खाना नहीं है और समझ नहीं आ रहा क्या करें, कहीं जाएंगे तो पैसे खर्च हो जाएंगे जितने भी बचे हैं। तो वो लोगों के घर जा जाके मैं किताबें ले आता था और thank God वो मोबाइल का ज़माना नहीं था, नहीं तो मैं कहता कि मैं रील का उस्ताद हूँ, मैं रील ही देखता रहता। तो उस समय किताबें थी, एंटरटेनमेंट, फ़ोन भी नहीं थे आपके पास।
बम्बई गए क्यों थे?
एक्टर बनने।
एक्टर बनने गए थे।
हाँ हाँ, लेकिन वहाँ जाके पता लगा कि नहीं Theatre अद्भुत है।
हम्म।
फिर लगा कि Theatre में भी एक्टिंग नहीं है, गलत है। फिर लगा नहीं Theatre Writing अद्भुत है, यहाँ ये कोई नहीं कर पा रहा अच्छी।
हम्म।
तो फिर मैंने Writing
आपने विधिवत नहीं सीखा कहीं?
कुछ नहीं सीखा मैंने विधिवत लाइफ में।
हम्म।
नदी ने तैरना सिखाया और Theatre ने एक्टिंग सिखाई, Writing सिखाई, डायरेक्शन सिखाया। वो है विज्ञान आओ करके सीखें, उस पर चला हूँ मैं।
वही है।
<laughs>
किसकी संगत मिली शुरू में? मतलब पढ़ने लिखने एक्टिंग, संगत से भी कुछ बढ़ता है ना।
दुबे जी या मेरे को बहुत अलग अलग तरीके के लोग मिले, जैसे सत्यदेव दुबे मिले तो उनके कारण जो है भवानी भाई एक तरीके से आए। कविता कैसे कहते हैं ये सीखा, भाषा में कितना दम है, भाषा को कैसे खेला जाए और भाषा कैसे होती है और कैसे उसका असर होता है, वो दुबे जी से बहुत पता लगे लगी ये बात।
हम्म। हम्म।
और फिर जो बाकी जो लोग थे कि मुझे हमेशा अच्छा लगता था कि जो लोग ना लेखन पे बात करते थे, मेरे को वो मेस्मराइज करते थे लोग, Writing पे बात करते हैं, बैठ के ना बड़ी बड़ी किताबों की बात करते हैं।
हम्म।
तो मैं भले उस समय नहीं पढ़ा था मैंने, तो मैं लेकिन बैठ के सुनता रहता था, अरे कितना मज़ेदार है यार, कितना सही। जो जो ना एनेक्डोट जो देते हैं कि एक बार पता है चेखव ने क्या बोला, आह मेरे को लगता था कि कितनी अच्छी बात है। तो ऐसी बातें ना मुझे अद्भुत अट्रैक्ट करती थी। तो फिर मैं लगता था कि यार, फिर मैं पढ़ने बैठ जाता था कि मेरे को चेखव, चेखव ये तो ये नाम ही इतना अद्भुत है, कौन है भाई ये आदमी।
हम्म। हम्म। हम्म।
<laughs> तो ऐसे करते करते पढ़ना सीखा है मैंने कि आपने नाम लिया और मैंने तुरंत नोट कर लिया, अच्छा इसको करना है, फिर इसको करना है, इसको करना है, और ऐसा है।
हम्म।
तो वही संगत ऐसी रही। और फिर अंत में किताबें ही रह गई मेरे पास। तो तब अंग्रेज़ी नहीं आती थी बिल्कुल, तो मुझे लगा हिंदी बहुत ख़राब थी, कश्मीर, हाँ मतलब कश्मीरी हिंदी टाइप और, और होशंगाबाद की हिंदी।
हम्म। हिंदी भी नहीं आती थी कह रहे थे आप? खराब थी। हम्म।
लेकिन Theatre ने हिंदी सिखाई, क्योंकि आपको मैंने संस्कृत नाटक किए, ये सब किए तो बहुत पिटा, उन हिंदी ठीक हुई।
हम्म।
लेकिन अंग्रेज़ी फिर इसलिए बहुत ज़रूरी थी क्योंकि ट्रांसलेशंस अगर आपको पढ़ना है और आपको साहित्य पढ़ना है, अंग्रेज़ी तो आनी पड़ेगी भाई। उसका कोई आपको हिंदी में ट्रांसलेशन सारे कंटेम्प्रेरी मिलेंगे नहीं और अच्छे नहीं मिलेंगे, मतलब।
अच्छा नहीं मिलेगा।
तो मुझे लगा ये करना ही पड़ेगा। तो मैंने फिर दबा के मेहनत करके अंग्रेज़ी सीखी, अंग्रेज़ी पढ़ना सीखा। फिर फिर मैंने बहुत पढ़ा। उसके बाद पढ़ना मेरा बहुत ज़्यादा बढ़ गया और पिछले कुछ ऐसी दस साल से मेरा पढ़ना कुछ बहुत ज़्यादा बढ़ चुका, क्योंकि अब मुझे मुझे पता है मैं कम टाइम वेस्ट करता हूँ, कम लोगों को, मतलब जो होता है ना कि लेट्स हैंग, मैं हैंग करता नहीं हूँ बहुत ज़्यादा।
हम्म। हम्म।
मैं कोशिश करता हूँ कि एक चंक समय पढ़ने को दूँ, और तो वो एकदम तृप्ति होती है कि आज का दिन, जैसे अभी किनोस्कर पढ़ रहा हूँ तो मतलब मज़ा आ रहा है। अभी मैं कल बैठ के थोड़ा समय था बीच में मेरे तो मैंने टोनी हॉगलैंड की कुछ कविताएँ पढ़ी।
हम्म।
आहा, क्या लिखते हैं वो।
अब अब कविताएं कम लिखते हैं, पढ़ते हैं?
पढ़ता रहता हूँ, लेकिन मैं नहीं लिखता हूँ कि मेरी Writing में अगर हिस्सा हो, लेकिन अब मैंने कोशिश की है कि मैं कविताओं को थोड़ा और लिखूँ, क्योंकि मुझे टोनी हॉगलैंड एक और राइटर ऐसे मिले फर्नांडो पासुआ के बाद।
पढ़ते ज़्यादा, लिखते कम है। हम्म।
आप अगर फर्नांडो पासुआ को पढ़ते हैं तो मुझे बड़ा मज़ा आया। बुक ऑफ डिस्क्वाइट अगर आप पढ़ें उनकी किताब, अद्भुत किताब है। जब मैंने उस किताब को पढ़ा था मुझे लगा डैम, तुम्हारे बारे में इन्होंने लिख चुके हैं पहले, और मैंने बहुत लेट पढ़ी वो किताब। तो मुझे लगा ये तो कितना अद्भुत है कि स्कैटर्ड Writing है, स्कैटर्ड जो कतरनी भी मैंने वैसे लिखी है कि कहीं से बात शुरू नहीं हुई, कहीं ख़त्म नहीं हुई, और एक तो जैसा होता है ना कि मुझे ऐसा लगता है कहानियों में, उपन्यास में ना उसकी शुरुआत, मध्य का और अंत का बोझ होता है।
हम्म।
तो आपको एक एक तरीके एक पैटर्न है, और मैं हमेशा उस पैटर्न को ब्रेक करना चाहता हूँ कि ना ये कुछ नहीं है, कहीं से भी बात शुरू है, कहीं भी जा रही है।
एक पैटर्न है। हम्म।
और मुझे वैसी Writing भी पढ़ने में मज़ा आता है। जैसे आप गाओ जिंगजैंग को अगर पढ़ें तो वो अद्भुत राइटर, वो कहीं की बात कहीं नहीं लिख रहे होते हैं, वो एक अद्भुत बात लिख रहे होते हैं।
ये तो अपनी डायरी है।
हाँ, तो आप तो मुझे ऐसा लगता है कि उनको पढ़ने के बाद, टोनी हॉगलैंड को पढ़ने के बाद मुझे लगा कि मैं ऐसी कविताएं मुझे लिखने में मज़ा आता है जो कविताएं नहीं है, वो वो बात है जो आप, जैसे उन्होंने अभी एक लेनर्ड कोहेन पे एक कविता लिखी है टोनी हॉगलैंड की, आप पढ़िएगा वो कितना हाँ, दिल छू जाती है, वो कितनी अच्छी कविता लिखी है उन्होंने। मैंने पढ़ी है, मैं अभी तक वो, एक तो कोहेन मेरा बहुत बड़ा फेवरेट लिरिसिस्ट है और वो मैं उनको बहुत सुनता हूँ, इसलिए मैंने अपनी एक कहानी का नाम भी रखा था हाँ, ब्लू रेनकोट, क्योंकि उनका जो गाना है फेमस ब्लू रेनकोट मेरा, उसको मैंने जिक्र भी किया है कई Writing में।
हम्म।
तो ऐसा कई कुछ एक कोई सा एक लेखन है जो मैंने सिर्फ वही गाने को सुन के किया है, नॉन स्टॉप लूप पे वो गाना चलता रहता था, मैं लिखता रहता था। अपने फादर पे उन्होंने वो लिखा है गाना, आप वो गाना सुनिएगा अद्भुत।
पक्का। ऐसे podcast मुझे बहुत पसंद है जब लोग ना रेफरेंसेस नोट करते हैं, ये उनमें से एक हो, बहुत बढ़िया है। अच्छा, एक आपके अंदर मैंने चाह देखी है बहुत कि अगर निर्मल वर्मा की वो लाल टीन की छत है तो चलो जाके देखता हूँ, वहीं बैठ के पढ़ लूँ।
हाँ।
फिर आपको लगता है किसी कैफ़े में कहीं कोई लेखक बैठा था, पेंटर बैठा था, वहाँ बैठ जाऊँ। एक जगह आप रहते थे जिसके पीछे गली की तरफ हैं दो महान कलाकार रहे, तो एक वो चाहो, और आप उन गलियों में चलना चाह रहे हैं जहाँ वो बड़े लोग चले थे, कब्रों पर पहुँचते हैं जहाँ अक्सर कोई नहीं होता है, लेकिन कभी-कभी उन कब्र पर चूमे हुए निशान होते हैं।
हाँ। सात्र।
फिर आपको बड़ा एहसास होता है अच्छा कि चलो।
हम्म।
लेखक से बात करना, लेखक से रिश्ता जोड़ने की ये चाहत है आपकी।
मुझे क्योंकि क्या होता है कि जब मैंने सात्र और सिमोन दे बोवार को पढ़ा था तो मेरे लिए उस पढ़ाई में वो दोस्त थे मेरे, तो मुझे लगा कंटेम्प्रेरी है ये, हम तीनों लिख रहे हैं साथ में, वहाँ सिमोन दे बोवार लिख रही हैं, आप सात्र लिख रहे हैं या मैं लिख रहा हूँ, क्योंकि आप पढ़ रहे हो ना तो आपके लिए वो उस समय जिंदा है वो लोग।
हम्म।
फिर जब आप पेरिस जाते हो पता लगता है वो तो मर चुके हैं। फिर आप उनकी कब्र पे जाते हो और आप ये कहना चाहते हो यार हमने अच्छा साथ थे यार हम लोग, इतना सुंदर है। वो सिमोन दे बोवार और सात्र की कब्र पे जाके बैठ के इतना लेखक लगता है ना, आपको लगता है कि हम we know each other. और मैं, और बिकॉज़ मैं अपने अकेलेपन में काफ़ी रोमांटिक हूँ, तो मैं उसको रोमांट, जैसे अभी मैं जा रहा हूँ इटली, तो इसलिए इटली मेरे को घूमने का कुछ लेना देना नहीं है। ऑफकोर्स कॉफ़ी हो गया वहाँ अच्छी, लेकिन एलिना फेरांटे के लिए जा रहा हूँ।
हम्म।
मैंने उनको पढ़ा है और मुझे लगता है कि एक अब तो बहुत राइटिंग है वो, और किसी को पता नहीं एलिना फेरांटे कौन है, वो एनोनिमस है। और इस बात पे मैं पूरा एक उपन्यास लिख सकता हूँ कि आज की डे एंड एज में कितनी बड़ी बात है कि ये सारी किताबें हैं, पूरा वर्ल्ड पढ़ रहा है और ये मैंने लिखी हैं और कोई नहीं जानता कि मैंने लिखी है। ये ये हम दो लाइन लिखते हैं और उस पर दाव ठोक देते हैं कि ये मेरा था, ये मेरा था, हम लड़ के मर जाते हैं। और एक आदमी ने तो मुझे जो मेरा कॉपी लेफ्ट है, मुझे लगता है ये एलेना फेरांटे उसका एपिटोम है।
हम्म हम्म।
और काश मैं कुछ थोड़ा सा सीख पाऊँ कि यार छोड़ दे सब कुछ, डजंट मैटर। तो मैं उस पर किताब लिखना चाहता हूँ, अगर लिख पाया तो, कोशिश है।
हम्म।
तो मैं तो यही आप जो बोल रहे हैं, मैं चेज़ करता हूँ राइटर्स, पेंटर्स, मुझे और किसी में इंटरेस्ट ही नहीं है, ना मुझे अच्छी जगह देखने में इंटरेस्ट है, ना मुझे पब्लिक। मैं कोपनहेगन में था तो मैं एक भी चीज़ नहीं देखी कोपनहेगन की, जो कोपनहेगन जिसके लिए फेमस है, मेरा कुछ इंटरेस्ट नहीं है।
जो लोग कहते हैं देखने चाहिए।
एक्सीडेंटल, जैसे मैं नॉर्वे में भी गया था तो एक्सीडेंटल मुझे वो दिख गई, नशे में था मैं बहुत गहरे, और वो क्या है वो जो आ, कौन से होता है ना लाइट, नॉर्दर्न लाइट, तो नॉर्दर्न लाइट्स के लिए लोग देखने जाते हैं, लेकिन मैं तो नशे में कहीं घूम रहा था और कहता तो मेरा एक दोस्त है स्वीडिश दोस्त के साथ घूम रहा था, उसने बोला नॉर्दर्न लाइट, नॉर्दर्न लाइट, मैंने कहा व्हाट, वो वाह।
हाँ नॉर्दर्न लाइट्स देखने आते हैं लोग। हाँ हम्म हम्म हम्म।
तो हम ऐसा रोड पे पड़े हुए थे बहुत नशे में, ऐसे नॉर्दर्न लाइट चल रही है, मैंने कहा इससे अच्छा कुछ नहीं है।
ये थी।
मैं देखने नहीं गया था नॉर्दर्न लाइट्स।
नहीं तो यात्राओं पे आप क्यों जा रहे हैं? क्या उन लेखकों से मिलने जिन्हें आपने पढ़ लिया और आप अब उनके प्रभाव में हैं, या इसलिए कि वहाँ जाने से आपको एक मुक्ति मिलती है, लिखने का स्पेस मिलता है, आप वहाँ जाकर लिखना चाहते हैं, या बस आप यूं ही निकल जाते हैं? मतलब मैं समझना चाह रहा हूँ कि यात्राओं में आप लगातार लिख रहे हैं ना, खुद ही कह रहे हैं मैं घूमता भी नहीं हूँ, बस लेखकों के कभी कभी शरण में चले जाते हैं।
हाँ। मैं तो लिखता रहता हूँ। नहीं, मैं कैफ़े हॉपिंग कर रहा था।
आइडिया क्या है?
आइडिया ये है कि देखो,
कॉफ़ी क्रॉसों तो यहाँ भी मिल जाएगा।
अगर आप पतझड़ पढ़ी आपने, पतझड़ पढ़ी,
हाँ, टुकड़े।
ये बड़े ख़राब पढ़ना है और अच्छे से पढ़ना उसको, ठीक है।
अभी इसलिए तो मैंने कहा कि दो तीन किताब इनमें से पढ़ी है मैंने।
पतझड़ में आपको पता है मैं ऐसे ऐसे लोगों से मिला हूँ जिसका मैं ख्वाब भी नहीं देख सकता हूँ, ऐसे लोगों से मिला। मेरे को ना रिफ्यूजीज आ आके बैठे हैं मेरे पास। मैं बस से जा रहा हूँ जर्मनी और एक अफगानी रिफ्यूजी चोरी से जर्मनी घुस रहा है और वो मेरी बगल वाली सीट पे आके बैठता है।
हम्म।
और वो बात करना चालू करता है। तो मुझे क्या लगता है कि मैं बहुत लकी हूँ जब मैं लिख रहा हूँ, ट्रैवल कर रहा होता हूँ।
हम्म।
आपको पता भी नहीं कैसे कैसे लोग आके मेरे बगल में बैठ के अपनी कहानी सुनाने लगते हैं। मुझे लगता है कि यार ये तो कोई बोलेगा कि ये तो ये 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 झूठ बोल रहा था, ऐसे थोड़ी कोई अफगानी रेफ्यूजी चोरी से घुस रहा है, ऐसे सोचो आपके बगल में बैठा है, आ गया, मैं क्या करूं। मैं वहाँ जाता हूँ, आम, म, क्या कहते हैं, म, मैं जर्मनी में घुसता हूँ, मेरे, मेरे को पता नहीं कहाँ जाना है। एक पब में एक लड़का मिलता है, वो बोलता है कि चलो मेरे साथ गाँव, वहाँ रहेंगे। तो मैंने कहा चलो, उनकी कार में बैठ के चला जाता हूँ। अच्छा, ट्रस्ट मैं सब पे करता हूँ, ब्लाइंड उनके जाता हूँ।
हम्म।
तो वहाँ कौन मिलता है मुझे? वहाँ अलग रेफ्यूजी कम्युनिटी मिलती है जो डांस और वो कर रहे हैं और वो अपनी कहानियाँ सुना रहे हैं। तो अब तो मैंने छोड़ रखा है, जो होगा गुरु आप चलते चलो। और मुझे लगता है ये सब पात्र चले आ रहे हैं, वो कह रहे हैं अब ये लिखते हैं, अब ये लिखते हैं, अब ये लिखते हैं, तो क्यों नहीं लिखूंगा मैं, क्यों नहीं घूमूंगा।
लेकिन आपके कई पात्र ऐसे हैं जब मैं पढ़ रहा था कि वो कई बार लगता है एग्जिस्ट नहीं करते।
मैं आपको सच बोल रहा हूँ, लिखते समय कई बार लगता है कि यार ये तो लोग यकीन, जैसे मैं एक मैं एक जगह एयरबीएनबी मैंने कमरा बुक किया नॉर्वे के ट्रॉम्सो में। ट्रॉम्सो एकदम नॉर्थ पार्ट है, मतलब वहाँ बहुत कम लोग जाते हैं, वहाँ से आप स्वालबार्ड जा सकते हो। तो अब वो रात में नौ साढ़े नौ दस बजे फ्लाइट लैंड करेगी वहाँ। मैं जानता नहीं वो टाउन क्या है, मैंने ऐसे ही बुक कर लिया कि हम्म, दूर जाते हैं ट्रॉम्सो, चला गया। अब वो एक औरत हैं जिन्होंने अपना कमरा दिया है। अब मैं उनको बात कर रहा हूँ कि मुझे आप एड्रेस भेज दो, मैं कैसे आऊँगा आपके यहाँ, एड्रेस में ये नहीं लिखा है प्लीज़, सब एयरबीएनबी बात चल रही है। तो उन्होंने बोला नहीं वहाँ अच्छा ओके ओके कुछ चल रहा है। मैं बात नहीं ढंग से कर पा रही है। मैं मैं पहुँचा, लैंड किया और देखा कि वहाँ बारिश हो रही है, रात है, ठंड है बहुत। और वो महिला भाग के आई, मुझे ले पिकअप करने आई थी। उन्होंने बोला मुझे पता आप पहुँच नहीं पाते मेरे घर, बहुत दूर है।
हम्म।
फिर वो पहुँचा, मैं उनके घर रहा। अब उनके घर में उनकी जो लड़की थी वो मेंटली चैलेंज लड़की थी, वो एक टीवी में एक सीरियल देखती थी और उसको लगता था कि वो सीरियल की पात्र है, और वो उस टीवी चलते सीरियल में उन पात्रों से बात कर रही है जब मैं यहाँ खाना खा रहा हूँ वहाँ पे बैठ के।
हम्म। हम्म।
और वो बीच में मुझे देख लेती है कि ऐसे उसको पता है मैं क्या देख रहा हूँ और मैं उसमें कैरेक्टर देख रहा हूँ, और she hates that कि तू मुझे गलत लिख रहा है।
हम्म।
अब ये जो बातें हैं ये हो रहा है वहाँ, अब मैं मैं इसको कुछ नहीं कर सकता। मैंने उस लड़की से रात में नीचे बैठ के सॉरी बोला है, जो मैं सॉरी पता नहीं किस किस से कहना चाहता था। मेरे लिए ये ये अनुभव, ये ऐसा जीना है जो मैं जैसे, क्योंकि मुझे पता नहीं तो आगे क्या, अगला बाकी क्या है, अगली लाइन क्या है, तो आपको लिख पढ़ते समय जो पता है उतना ही मुझे पता है। तो हम दोनों बहुत सेम जगह पे हैं। तो पता नहीं कुछ नहीं पता, अगला वाक्य नहीं पता होता।
हम्म, आप ये कहते हैं मुझे अंत नहीं पता होता कहानी का। हम्म।
तो इसलिए मेरे को लगता है मेरा रीडर को पता है मैं चीट नहीं कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं ज़्यादा जानता हूँ, आप कम जानते हो।
हम्म।
आपने जहाँ तक पढ़ा है उतना ही मुझे भी पता है। तो हम लोग दोनों साथ डिस्कवर करें। तो उसमें क्या होता है ना कि जब मैं लिख रहा होता हूँ तो मेरे लिए बहुत एंटरटेनमेंट होता है क्योंकि मैं खुद जानना चाहता हूँ क्या हुआ भाई आगे।
अब क्या होगा?
आपने जैसे अंतिमा पढ़ी है, तो अंतिमा में एक हरा धागा आता है।
हम्म।
तो जब वो आया अब वो हरा धागा क्या है पता ही नहीं है मुझे। अब मैं लिखता चला जा रहा हूँ नॉवेल, तो अंत में जब एंड पे आने लगी बात, तो मेरे पब्लिशर ने फ़ोन किया, बोला मुझे बहुत मज़ा आ रहा है लेकिन भैया ये हरा धागा है क्या? तो मैंने कहा वो मिल ही नहीं रहा है ना, क्या है वो, पता तो लगे क्या है, तो एंड कर दूँ मैं नॉवेल का, एंड हो ही नहीं रहा। फिर पता लगा कि वो हरा धागा तो नदी के उस पार है और वहाँ से एंड मिला और हरा धागा मिला। तो वो तो वो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मुझे भी नहीं पता और लेट्स डिस्कवर इट टुगेदर.
मेरे पास ऐसे बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारे लोगों ने पूछे जब कल परसों हमने कहा कि आपको न्योता है। उसमें ढेरों लोग हैं जो अलग अलग पात्रों के बारे में जानना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें भी लग रहा है आपकी तरह कि आपने भी बताया पर फिर भी कोई कहानी रह गई है अभी, तो इनका क्या हुआ होगा, जबकि पता उन्हें भी है, पता आपको भी है कि शायद ये फिक्शन ही है।
हाँ, रह गई
मतलब मैं कंफर्म नहीं हूँ, आप ही बताएंगे कौन सा पात्र फिक्शन है कौन सा नहीं है, पर उस पर थोड़ी बहुत बात करेंगे।
बिल्कुल।
मगर एक प्रश्न मेरे मन में हमेशा से था, फिर पूछ लेता हूँ, बात यहाँ आई गई इस मोड़ पे। क्या ये बात सच है कि सारी कहानियाँ पहले कही जा चुकी हैं?
हाँ हाँ, मतलब हमें पता नहीं है तो नहीं कही गई है।
हम्म,
आपको सारी कहानियाँ पता है क्या?
बिल्कुल नहीं।
तो आपके लिए नहीं कही गई है कोई कहानी।
हम्म,
मतलब मेरा जीवन तो ये है ना जो मैं देख रहा हूँ, अगर मेरे जीवन में वो नहीं कहा गया तो मेरे लिए हुआ ही नहीं वो।
हम्म, हम्म,
जब मैं मरूंगा तो मेरे लिए जीवन था ही नहीं, सब फिक्शन ही है। भाई मेरा पास्ट फिक्शन ही है ना।
हम्म,
जब मैं किस्से सुनाता हूँ आपको अपने, मुझे क्या याद है? मुझे कुछ याद नहीं है।
हम्म, हम्म,
मैं उसकी भीनी भीनी कुछ चीज़ें करके उसका एक अच्छा किस्सा बना के आपको सुना देता हूँ, because I am a story teller. तो कई बार क्या होता है ना कि कई लोगों का बचपना अच्छा नहीं होता, लेकिन they were great story tellers, तो उनका बचपन अच्छा सुनाई देता है।
हम्म।
बट बचपन सबका अच्छा था, किसी को याद रहता है, किसी को याद नहीं रहता। कोई अच्छा स्टोरी स्टोरी टेलर है, कोई नहीं है। तो मुझे लगता है कि ये बात तो बड़ी वो है, क्योंकि आप जैसा अभी देख रहे हो उधर बैठ के, वो मैं कभी नहीं देख पाऊंगा। तो आपकी कहानी तो कहीं नहीं गई है कभी।
पीओवी का सवाल है।
पीओ पीओवी थंबप्रिंट का सवाल है। मैं जैसा टेस्ट करता हूँ आप टेस्ट नहीं करते हैं, तो आप काहे उसमें घुस रहे हैं कि सार्वभौम हो चुका।
सही। मतलब इस डर में नहीं रहना चाहिए किसी लेखक को कि मैं जो कह रहा हूँ ये कहा जा चुका है तो मैं नए ढंग से कह दूं या रहने दूं।
एक्चुअली मेरे लिखे में ना कोई एग्जिस्ट करता नहीं है, किसी का कहा, किसी का नहीं कहा, किसी का डर नहीं।
नहीं, आप तो खुद से बात कर रहे हो।
मेरे मतलब ये फिक्शनल वर्ल्ड है। I have created a world and I care about anyone.
hmm.
Can I say fuck? No, I care a fuck about.
<laughs> हम तो बहुत कुछ कहते हैं अपने podcast में।
ठीक है,
अच्छा, अपने पसंदीदा लेखकों से मिलते हुए आप भी नर्वस होते हैं?
except Vinod Kumar Shukla, I don't think मैं मैं किसी भी पर्सन से मिलकर नर्वस होता हूँ। विनोद कुमार शुक्ल से नर्वस नहीं था मैं, उनके पैरों में गिर गया था, क्योंकि मुझे लगता है कि फ़ोन पे तो प्यार बोल रहे थे, लेकिन
उससे पहले फ़ोन पे बात हुई थी। जिन्हें नहीं पता उन्हें ऐसे ही बता देता हूँ कि आपने फ़ोन किया, उन्होंने उठाया और आप समझ गए कि उधर वही हैं। बहुत प्यारी आवाज़ थी जैसा आपने कहा, और आपने कहा आई लव you और फ़ोन रख दिया।
I love you और फ़ोन रख दिया, क्योंकि कुछ समझ ही नहीं आया क्या बोलूँ।
<laughs>
हाँ हाँ बोलो मानव, क्या बात है।
I love you. मैंने कहा क्या बोले, वो मुझे इतना एम्बेरसिंग लगा। और आपको लग रहा है मैं क्यों इंग्लिश की वर्ड क्यों यूज़ कर रहा हूँ, आपसे प्यार करता हूँ क्यों नहीं बोला मैंने।
हाँ, जब कहना ही था तो कुछ अच्छे से कह देता मैं, लेकिन गढ़ा नहीं जा सकता कुछ भी।
लेकिन लेकिन बहुत ज़्यादा अद्भुत यार।
हम्म।
शायद मैं निर्मल वर्मा से मिलता तो शायद यही हाल होता मेरा। या आ, या जब मेरे को एक्चुअली पता लगा कि सार्त्र और दिबुआर की कब्र पे जब सारे चूमने के निशान थे, तो मेरे को लगा कि मैं गिर गया था इस बात पे। मैंने कहा मैंने भी चूमा था, लिपस्टिक नहीं थी मेरे पास, लेकिन हाँ चूमा था मैंने।
तो कहानी खत्म होते हुए दुख होता है कि खत्म हो रही है, अपनी नहीं जो पढ़ रहे हैं वो वाली।
नहीं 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 नहीं, मुझे मुझे अभी अभी जैसे मैं छः वॉल्यूम पढ़ रहा हूँ कार्लो किर्लोस्कर की, तो वो छठवें पे हूँ मैं, जो हज़ार पन्ने से ज़्यादा का नॉवेल है।
नहीं?
मुझे अभी से ही दुख है कि यार, क्योंकि वो वो निजी कहानी है उनकी, उन्होंने अपनी लाइफ लिखी है बचपन से अभी तक, तो मुझे लग रहा है मैं अपने जीवन से ज़्यादा उनके जीवन को जानता हूँ।
हम्म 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 हम्म।
और वो मेरे दोस्त थे, उनका पूरा लिखना, कैसे लेखक बने, कितने ऊहापोह से गुजरना पड़ा, मुझे सब पता है। तो उनका खत, उसका ख़त्म होना मुझे थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि कि अरे यार ये फिर फिर इनकी वो किताब में ये वाली जर्नी का आगे क्या हुआ, क्योंकि अब तो वो जी रहे हैं ना।
यही थोड़ा दुख होता है।
तो I hope एक दिन मैं उनसे मिलूंगा। मुझे मैं बड़ी बड़ी इच्छा तो है कि उनसे मिलूँ। I hope कुछ ऐसा हो कि मैं मिलूँ।
आपकी एक दोस्त ने कहा था आपकी कहानी पढ़ने के बाद, जब मैं पढ़ रहा था आपकी किताब, उसमें लिखा था कि अब मैं तुम्हें ज़्यादा जानती हूँ, हम्म, जबकि वो आपको पढ़ने से पहले आपको जानती थी। लेखक अपने लेखन में ज़्यादा खुलता है, पर्सनली नहीं खुलता।
एक्चुअली पर्सनल लाइफ ना बहुत ही ज़्यादा, पर्सनल लाइफ में हर एक्शन का कॉन्सिक्वेंसेस है, है ना, हर चीज़ का। कि आप कई बार किसी को बहुत पसंद करते हो और आप कहना चाहते हो यार मुझे ना तू बहुत पसंद है, लेकिन उसकी रिपरकशंस हैं, है ना, प्रतिक्रिया होगी।
हम्म। हम्म अब कोई प्रतिक्रिया होगी,
और ऑल्सो फिर फिर वो बिल्ड होगा, क्योंकि वो जीवन चल जाएगा वहाँ से, जीवन चल। या मैं किसी को बोलूँ I hate you यार, फिर उसके रिपरकशन है, वो बात करेगा, फिर वो आप हट नहीं सकते।
आप हट नहीं सकते कहकर ना।
लेखन में क्या होता है ना कि आप अप, अपनी सब चीज़ कर देते हो, सारा को अपना सारा कमीनापन भी दिखा देते हो, और उस कमीनापन के सॉरी भी बोल देते हो, और आपको पता है ये आप ख़त्म हो जाएगा इसके रिपरकशन, बट आप जीवन में नहीं कर सकते। तो इसलिए खुलापन जो है लेखन में बहुत है, और उसकी बहुत जगह है, और उसमें आप वो भी होते हो जो आप कभी नहीं होना चाहते हो, और वो भी जो काश आप होते। उन दोनों के बीच की अथाह संसार है आपके साथ।
हम्म जैसे आप एक जगह कह रहे थे, जब मैं सिगरेट पीना चाहता हूँ तो पीता नहीं हूँ, कहानी में पी लेता हूँ, क्यों मैंने छोड़ दी अब तो।
कहानी में सारे पात्र, हर पात्र सिगरेट पी रहा होता है मेरे, मुझे बहुत अच्छा लगता है।
<laughs> आपकी कहानी पढ़ के क्रेविंग होने लगती है, कहीं वो सिगरेट पी रहा है, कहीं वो बियर भी पी रहे हैं, फिर वो क्रॉसों खा रहे हैं, है ना, फिर वो कॉफ़ी।
अरे अब यूरोप में, यूरोप में अगर आप, अगर आपके हाथ में बियर नहीं है, तो आपको शर्म, आप वापस चले जाओ अपने गांव।
<laughs>
बैठ के पोहा खाओ। मैं मैं क्यों मैं क्यों वहाँ तक गया स्कैंडिनेविया और वहाँ जाके बोलूँ कि नहीं नहीं यहाँ तो मैं पोहा ढूंढ रहा था कहीं से दाल मिल जाती।
हम्म।
तो मैं कहा उससे अच्छा घर आ, बहुत नहीं।
खाने पीने के शौकीन है वैसे? लगा भी आप कम है, आपका तय है, नाश्ता भी आपका तय है, और अगर कहीं बैठे हैं तब कुछ मिल जाए तो वो अलग बात।
हाँ तय भी नहीं है मुझे जो मिल जाएगा वो जो जल्दी मिल जाए भूख लगी है सामने आ जाए तो मैं उसकी बहुत तारीफ़ करके खाता हूँ।
हाँ। हम्म।
क्योंकि मुझे पता है अगर मैं खा रहा हूँ तो ये अद्भुत है साफ़ बात। तो उस समय जो खा रहा होता हूँ मुझे सब अद्भुत लगता है।
हम्म।
और मैं ट्रैवलर हूँ तो मैं कभी उसमें रहता नहीं हूँ कि मैं असल में ये नहीं खाता। मैं
पर कैफ़े तो पसंद है आपको?
कैफ़े में लिखना बहुत अच्छा लगता
वो खाने की वजह से नहीं, बैठकर लिखने की वजह से, वो माहौल जो है।
बैठ के हाँ तो मैं फिर कॉफ़ी पी रहा होता हूँ फिर बियर पे आ जाता हूँ फिर कभी मैं हॉट चॉकलेट पी लेता हूँ कभी कुछ भी कर रहा होता हूँ लेकिन मुझे बस बैठे रहना है। और मैं कैफ़े चुन लेता हूँ ना हर शहर में जाके महीने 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 रहता हूँ।
हम्म।
तो कुछ कैफ़े होते हैं जहाँ पे लगता है कि आह ये मेरा कैफ़े है। फिर वहाँ वो बंद जाता है वो।
<laughs> और अंतिम दिन भी आप उस कैफ़े के दर्शन तो करते ही हैं।
हाँ यार वो तो वो फिर लगता है कि जैसे मुझे याद है मैं एक बार वहाँ था। एक छोटे से गाँव में कोरिया में रह रहा था मैं।
हम्म।
एक महीने के लिए जहाँ मैंने कहानियाँ लिखी ब्लू रेनकोट उसी की कहानी है और
बिल्कुल बिल्कुल।
तो जब मैं वहाँ से निकल रहा था एक महीने बाद तो मैं उन्हीं सड़कों पे गया जहाँ मुझे सांप दिखते थे और ये सब होता था और बूढ़े बूढ़े लोग करते लास्ट डे जब मैं गया मुझे पता है मैं अपने लाइफ टाइम में इस गाँव में इस सड़क पे कभी नहीं आऊँगा। और ये बात ना इतनी अद्भुत लगती है ना कि मैं पूरी लाइफ मेरी डेथ हो जाएगी और ये जो चल रहा हूँ यहाँ पे वापस चलूँगा ही नहीं कभी। आपको अगर ये पता लगे ना ये अजीब लगता है कि आप लड़ना चाहते हो कि नहीं नहीं ऐसा नहीं मैं आऊँगा।
मुझे तो मुझे तो बड़ा दुख होता है सोच के।
आपको पता आप नहीं आओगे। हाँ।
कई बार मैं यहाँ से निकलता हूँ, सोचता हूँ अब यहाँ कभी नहीं लौटेंगे हम, ये आखिरी बार है।
अभी नहीं आऊँगा। जैसे मैं मुझे पता है यूरोप में मैं कुछ जगह जाऊँगा ये जाऊँगा तो वहाँ नहीं है लेकिन मुझे पता है कोरिया के उस गाँव में शायद मैं कभी ना जाऊँ वापस।
खैर ये तो अपनी मर्जी पे है भी नहीं, जाना या ना जाना।
हाँ या ना लेकिन हाँ कुछ जगह पता है बड़ा मुश्किल है वहाँ के पहाड़ के एक छोटे से गाँव में क्यों जाऊँगा
और वो आप चले भी गए तो वो मौसम, वो माहौल, वो लोग, क्या बदल जाए।
वो हाँ हाँ वो सब वैसा नहीं रहेगा सही बात।
अच्छा, मौत की बात आई, मौत से क्या रिश्ता आपका, कैसा रिश्ता?
कोविड के समय मैंने बहुत पढ़ा मौत को बहुत ज़्यादा पढ़ा। और जब मुझे भी कोविड हुआ तो आपको एक एक लगता है ना कि कि जो मैंने नया लैपटॉप लिया है इसका क्या मतलब है? <laughs> अगर मान लें मैं मर गया तो ये किसको जाएगा? ये मतलब हर चीज़ का क्या मतलब है ना? Because when you exit जिस मेरे एक दोस्त की डेथ हुई है कई दोस्तों की डेथ हुई लेकिन एक बहुत ही यंग लड़का है मेरा एक्टर दोस्त है उसकी डेथ हुई और मुझे लगा अभी मिला था मैं and he has so many things to do.
हम्म।
ये कर दूँगा ये कर दूँगा सारी चालाकियाँ हमारी जो होती हैं ना हम ये कर देंगे वो कर देंगे उसको इम्प्रेस किया इसको तो पता भी नहीं है कि मैं मेरी क्या जुगाड़ है ना आपके आपको हर आप हर आदमी ग्रेट लेकिन आपके एग्जिट पे क्या है गेम ख़त्म है और वो सारे जुगाड़ रह जाते हैं। तो वो इतना अद्भुत बात है कि उस पर मैं लिखना चाहता था और किस्मत से नया की किताब पढ़ ली और मुझे लगा कि अपना दुख नहीं लिखते वो बहुत बोरिंग है।
हम्म।
किसी दूसरे का दुख जीते हैं।
हम्म।
तो इसलिए मैंने तितली में कॉन्शियसली अपना कोई भी एक्सेप्ट एक जो मैंने कभी बात नहीं की थी, एक डेथ की जो मेरे बहुत करीबी हुई थी, उसके अलावा मैंने ना अपने फादर किसी और डेथ के बारे में बात नहीं की।
हम्म।
मैंने उनके डेथ पे रहा और दूर रहा।
हाँ।
मैंने उन्हीं की डेथ को जितना कोशिश हो सके ऑब्जर्व किया। जब मैं उनसे मिला नाया से कोपनहेगन में, उन्होंने जैसे बात की, तो मुझे लगा इस तरीके से डेथ को देखना बहुत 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 इंटरेस्टिंग है।
हम्म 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 हम्म। आप दर्शक की तरह देखते हैं या उसका हिस्सा हो जाते हैं?
मतलब वो दोनों भी है, आपको पता नहीं रहता, मतलब you can't have a choice.
अच्छा।
जब अगर नाया के साथ मिले और वो आपको आपके साथ मतलब अस्पताल में जा रहे हैं उनके साथ, आपको पता ही नहीं आप हिस्सा हो कि आप दर्शक हो, आप जी रहे हो और आप भागना भी चाहते हो और आप सोच रहे हो कि मैं किसी बहुत ही प्राइवेट, किसी और की प्राइवेट जगह पे खड़ा हूँ और आपको लगता है कि मैं उस सबको अपवित्र कर रहा हूँ अपने सोचने से, और आप उसको सोचना अपना ठीक करना चाहते हो कि ये क्या सोच रहा हूँ मैं, मैं अभी भी लिखने के बारे में सोच रहा हूँ, अभी मैं सोच रहा हूँ वो इसको लिखूंगा कितना सही लगेगा।
हम्म। हम्म हम्म। स्वार्थ लगता है।
बिल्कुल स्वार्थ लगता है और उसका एक बहुत बड़ा खेल है और हम इस्तेमाल ही कर रहे होते हैं ना, उनको पता है क्योंकि वो खुद लेखक है, उन्होंने खुद अपने बेटे की डेथ लिखी है, तो वो खुद जानती हैं कि मैं भी उनका इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन उस इस्तेमाल में जानना ज़रूरी है।
हम्म।
मैं उनको ज़्यादा जानना चाहता हूँ और वो ज़्यादा जानने में मैं खुद को ज़्यादा जानता हूँ।
ये भी <clears throat> पिछले एक आध podcast में भी ऐसी ही बात हुई थी कि जब आप क्रिएटर होते हैं, कुछ बनाना चाहते हैं या पेंटिंग या वीडियो या फिर लिखना चाहते हैं, तो एक कॉफ़ी और हो जाए,
नहीं नहीं
तो उसमें कई बार ये संकट होता है, ये दुख होता है और खुद से शिकायत होती है कि हम इस्तेमाल कर रहे हैं, हम परजीवी हैं, हम यूज़ करेंगे, जबकि आप हाँ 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 बताइए।
नहीं, लेकिन मैंने विन-, मैंने विनोद जी से पूछा था एक बार, विनोद जी ने अद्भुत बात बात बोली मुझे, कहले कोई किसी का इस्तेमाल नहीं करता है। और दूसरा यह है कि जिसको अगर आ, अगर मैं आपको लिख रहा हूँ तो वो आप नहीं है, वो मेरे देखे आप हैं,
हाँ मेरे हिस्से के आप।
आप नहीं है। तो और उन्होंने, और लेखक के तो बगल से जो गुजरेगा वो उसकी खुशबू लिख देगा, तो आप ही की लिख रहे हैं ना खुशबू, तो आप हिस्सा हो। जैसे उस मा-, उस मामले में मेरी माँ अद्भुत है, मैंने त्रासदी की है, मैंने इतनी किताबें लिखी हैं, उसमें इतनी माँ को कई बार मैंने पूरी तरह विलन बताया, कई बार माँ का अफेयर बताया, कई बार माँ को लेस्बियन बताया है, कई बार मैंने क्या-क्या नहीं कर दिया।
हम्म हम्म हम्म
मेरी माँ सब पढ़ती हैं और इतनी अद्भुत है, फ़ोन करके बोलती हैं यार ये वाले हिस्से अच्छे थे, ये वाले हिस्से में बहुत मज़ा आया, ये नहीं समझ में आया मुझे।
हम्म हम्म।
लेकिन कभी आज तक उन्होंने बोला बेटा तुम, क्योंकि उनको कैसे तो लेखन पता है।
और जब आप एक कवर के लिए कपड़े उतार देना चाहते थे सारे, क्या बोल रही थी?
हाँ, जब मैंने उनको बोला कि मैं, because मेरे को लगता है मेरी Writing नेकेड है, मुझे नेकेड होना चाहिए कवर पे, तो उन्होंने बोला अगर आपके हाथ, क्योंकि पहला प्रति उन्हीं के हाथ में जाती है, तो मैंने कहा अगर आपको ऐसा दिखे तो, मैंने, तो उन्होंने मुझे ये बोला था बेटा पूरा ही ऐसा मतलब सामने, मैंने कहा ऐसा नहीं, एस्थेटिकली थोड़ा अच्छे से करूँगा।
हम्म।
कहना हाँ हाँ, फिर बेटा नेचर तो नेकेड है, तो उसको मतलब हम तो हम तो बेकार में कपड़े पहन के घूमते हैं, नेचर तो नेकेड ही है। तो अगर तेरे लेखन जैसा तेरा कवर है, सब अच्छा है, बिल्कुल तू नहीं करेगा तो कौन करेगा। मैंने कहा माँ।
लेखकों के अलावा किसका असर है आपके लिखने पे?
फिल्मों का बहुत नहीं, माँ का तो क्या है कि क्योंकि माँ और गांव जो दो शब्द है ना, वो अद्भुत है कि आप में अगर माँ बोला आपके दिमाग में माँ आ जाएगी, गांव बोला आपके दिमाग में गांव आ जाएगा, है ना, पगडंडी बोली आपके दिमाग में पगडंडी आ जाएगी।
जब मुझे लगता है माँ का भी है। हम्म। हम्म।
तो ये जो शब्द होते हैं ना, ये ऐसे शब्द हैं कि आप तुरंत कहानी का हिस्सा हो जाते हो, क्योंकि आप मेरी माँ नहीं अपनी माँ देख रहे हो।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए भी माँ, पिता, पगडंडी, गांव, नदी, तालाब, पहाड़, देवदार, ये शब्द ना आपको अपने लगते हैं, लगता है कि ये आते ही ये मेरी किताब है। तो असर उस बात का, उससे आप इंटरप्रेट बहुत अच्छा कर सकते हो सब चीज़। तो इसलिए बहुत मुझे निजी हो जाता है मामला थोड़ा सा।
आपने एक बार बहुत अच्छी बात भी ये कही थी कि अगर कोई किसी पात्र के बारे में आपसे पूछता है, जानना चाहता है, आप भी बहुत नहीं बताना चाहते क्योंकि वो पात्र जिसने पढ़ा है उसकी नज़र में किसी और तरह का है।
उसके नाम हमेशा बड़ा है।
हाँ, और आप उसे लिमिट नहीं करना चाहते, छोटा नहीं करना चाहते।
और मैं मैं छोटा कर मैं छोटा कर दूंगा उसको, क्योंकि उसको पता लग जाएगा और वो इतना दुखी होगा इस बात को लेके कि अच्छा ये था क्या, क्योंकि उसके दिमाग में बहुत बड़ा था।
हम्म।
ऐसा कई बार में होता है कि आपके जैसे लोग लोग जब किताबों को इंटरप्रेट कर रहे होते हैं, मैं कई बार सुन लेता हूँ वो इंटरप्रिटेशन लोगों के, और मुझे बड़ा दुख दुख, दुख होता है काफका के इंटरप्रिटेशन सुन के। नहीं नहीं नहीं, मेरे दिमाग में बहुत बड़ा है वो, ये बहुत बड़ी बात है। तो मुझे याद है जैसे एक बहुत अद्भुत लेखक, शायद लोसा ही है उनका नाम, मतलब लोसा का ही एक था ना शायद, मार्गी वर्कीज लोसा, बहुत अद्भुत है, उनको कभी पढ़िएगा आप। तो उन्होंने कहा था कि जब मैं एक बार अपने दोस्तों के साथ जा रहा था और मैंने मेटामॉर्फोसिस काफका की पढ़ी और पहली लाइन पढ़ी कि मैं ग्रेगोर सैमसा उठा और उसने देखा कि वो कीड़ा है, तो मैंने अपने दोस्त से ये बोला था, ऐसा लिख सकते हैं क्या कि मैं कीड़ा हूँ और यहाँ से कहानी चालू हो गई।
कीड़ा है। हाँ। हाँ।
तो उसने बोला हाँ ये तो बहुत फेमस कहानी है। तो उसने कहा अगर ऐसा लिख सकते हो तो मैं भी लिख सकता हूँ। And he started writing because of that line. तो आप समझ रहे हो किस बात का किस पे कैसा असर हो के कहाँ चले जाता है।
सच है।
जैसे मतलब
वरना हमें तो लगता था बने बनाए खांचे हैं और अपन सीख तो नहीं पाएंगे आर्ट।
सीख तो नहीं, मतलब जैसे अभी अभी भी मैं जो एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ, जैसे मुझे बहुत सारे आर्ट में बड़ा इंटरेस्ट है ना, जैसे मुझे बुक कवर में बहुत इंटरेस्ट है, तो मैं बहुत दबा के बुक कवर को कोशिश करता हूँ कि इसका कुछ इंटरप्रिटेशन हो, ऐसा हो कि कभी हुआ ना हो, ये कुछ करूँ कि एकदम लोग जब पकड़ें तो उसको लगे कि पर्सनल है कुछ, और जब ये कहानी पढ़ने के बाद वो इस कवर को देखें तो उनको लगे कि यही कवर होना चाहिए।
हम्म। ये था।
तो उस पर इन्वेस्ट करता हूँ मैं, क्योंकि मुझे लगता है ये सब चीज़ें ना इतनी महत्वपूर्ण है हमारे अगल बगल, इसमें बहुत, इसलिए मैं बोलता हूँ कि दिखता सरल है, है बहुत मेहनत, और उसका सुख है, बिना मेहनत का किया काम अद्भुत।
अकेला रहना आपको बहुत पसंद है ना, मतलब एकांत एक है ना, तो इस चक्कर में झूठे बोलने पड़ते हैं कई बार।
हाँ हाँ। अब तो सबको पता है कि ये ये आएगा ही नहीं। मैं कभी किसी के बर्थडे में नहीं जाता, शादी में नहीं जाता, मुझे किसी में कोई इंटरेस्ट नहीं है कि आपका बच्चा हुआ या किसी का बच्चा हुआ, मुझे कुछ इंटरेस्ट नहीं है।
दोस्ती रिश्ते बने रहते हैं फिर भी।
अब बेचारे कुछ दोस्त हैं जिन्होंने खींच के बना के रखे हैं दोस्ती, लेकिन है दोस्त मेरे बहुत अच्छे हैं, Theatre की मेरी अद्भुत दोस्तियाँ हैं, मेरा अरण्य Theatre ग्रुप मेरा मेरा सब कुछ है।
अरण्य, निर्मला, वो सॉरी निर्मल वर्मा के अंतिम अरण्य से निकला उसका नाम।
हाँ। अंतिम अरण्य से। हाँ, तो वो है, लेकिन यह है कि मैं मतलब कम से कम ह्यूमन इंटरेक्शन मुझे बेटर लगता है, तो मैं अपना काम करके भाग जाता हूँ।
हम्म।
Theatre में जितना इंटरेक्शन होता है या फिल्मों के दौरान वो काफ़ी है मेरे।
अब वही बचे, वही दोस्त हैं।
वो ही है। और फिर नए लोग जो मिलते हैं मुझे अद्भुत लगते हैं। जैसे मैं ट्रैवल में मैं बहुत खुला रहता हूँ, मैं बहुत लोगों से मिलता हूँ, तो मुझे वो इतना अच्छा लगता है क्योंकि वो वो एक जगह पे आके हम लोग बड़े खुले रहते हैं, तो मुझे अच्छा लगता है लोगों से मिलना।
हम्म। हम्म। मानव बोल रहा था कि पूछ लेना मानव जी से, हिंदी टाइपिंग कैसे करते हैं आप?
हम्म।
मतलब मंगल, गूगल इनपुट, कुछ कैसे?
सीखिए भाई। नहीं नहीं, मैंने मैं मैं पहले वो एक विंडो में करता था, आकृति फॉन्ट और ये सब में करता था, फिर वो चला गया, फिर विंडो बंद, फिर एक ने मुझे डांटा, एक राइटर है, उन्होंने बोला कि अरे तुम एप्पल में लिखो, ये क्या लिख रहे हो, सब कुछ सेव होता है खुद ब खुद, क्योंकि मेरी ना कई कहानियाँ डिलीट हो चुकी हैं वो सब, और मुझे सेव कंप्यूटर ज़्यादा आता नहीं है, तो मैंने एप्पल में कर लिया।
हाँ हम्म।
तो एप्पल में पहले मैं लिखता था वो अंग्रेजी लिखो और हिंदी आता है।
हम्म।
फिर एक और दोस्त है, उसने बोला कि तुम हिंदी में टाइप करो ना, हिंदी कीबोर्ड लेके प्रॉपर क क ऐसा। तो फिर आपको पता है मैंने बोला ठीक है मैं यही करूँगा। तो मैं कोपनहेगन गया, तितली की शुरुआत मैंने ऐसे की है, क त त त है क्या, मैंने कहा देखो अब मुझे लिखना है ये, वो डेस्परेशन है कि ये रोज़ लिखना है, तो दस दिन देता हूँ अपने आप को, स्पीड आ जानी चाहिए।
त
और चूंकि मैंने बचपन में टाइपिंग सीखी है तो वो टाइपिंग की है थोड़ा, तो मैंने एक बार रट गया, दस दिन बाद
आ गई ना? तो यहाँ बहुत सारे लोगों के लिए सबक है <laughs> कि हिंदी टाइपिंग सीख लो भाई, इतना मुश्किल है नहीं।
नहीं, लेकिन करते रहना पड़ेगा गुरु।
और जिसे लिखना है वो शॉर्टकट नहीं ले सकता, लेकिन आना चाहिए,
नहीं, और आपको यहाँ नहीं देखना है ना, आपका दिमाग है और वो चल रहा है, तो इतना फास्ट होना चाहिए।
बस
तो मैं एक्चुअली हाथ से लिखता हूँ, वो स्लो लिखता हूँ, मैं टाइप लिखे से ज़्यादा फास्ट करता हूँ।
तेज करते हैं ना।
हाँ, क्योंकि वो आपके दिमाग में जब तक है वो छप जाना चाहिए।
हाँ। अच्छा, हमारे एक मित्र हैं, बहुत पढ़ते हैं और फिलहाल अमेरिका में पीएचडी कर रहे हैं, सबको उनका नाम पता है, podcast में भी आए हैं। उनका ये कहना है कि क्या पढ़ें से ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्या ना पढ़ें, क्योंकि जीवन छोटा है। आपका फॉर्मूला क्या है, कैसे ढूंढते हैं आप किताब?
अधिकतर मुझे किताब जैसे मिलती है कि मैं जो, जैसा भी मैं नौसेघाट को पढ़ रहा हूँ, करीब पच्चीस राइटर नोट कर चुका हूँ।
हम्म। हम्म, हम्म,
उस पच्चीस में से दस के पास तो जाऊँगा ही जाऊँगा मैं। तो ऐसे ना मैं जितनी कितना पढ़ता हूँ, मैं एक किताब पढ़ रहा होता हूँ, वो किताब दूसरे तीन किताब की दिशा दे चुकी होती है मुझे।
हम्म, हम्म,
और मुझे लगता है कि कोई जब पूछता है ना कि क्या पढ़ें, उससे ज़्यादा ख़राब सवाल नहीं है कोई।
हम्म,
मतलब कैसे जिए आपने पूछा, कैसे प्रेम करें पूछा, मतलब ये क्या करत की विद्या है, करो सीखो।
हम्म।
आप पढ़ो एक किताब, दूसरी किताब, तीसरी किताब, आपको पता लगेगा ये भैया मेरे को इंटरेस्ट नहीं है, और बिल्कुल टाइम वेस्ट मत करो। आधा पढ़ो और लगा नहीं है मेरे को, छोड़ दो।
हम्म।
आपको जिस दिन अपने सुर की किताब मिलेगी वहाँ से वही लेखक आपको दूसरी किताब बताएगा। आप फिर जैसे मैंने लालटेन की छत उन्नीस साल की उम्र में पढ़ी थी और मेरे को लगा था कितनी खराब Writing है, ये क्या है, इसमें क्या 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 मतलब है।
हम्म।
फिर मैं दूसरी किताबें पढ़ी, मैं लालटेन की छत पे पच्चीस पे वापस आया और जब मैं पच्चीस पे मैंने लालटेन की छत पढ़ी, मुझे लगा इससे अद्भुत लेखन नहीं है कोई।
घूम के पहुंचे।
तो आप कई बार लेखन किसी एक लेखन के लिए तैयार भी नहीं रहते।
सच है।
जैसे जैसे मैंने अभी एक दो किताब पढ़ी थी, बहुत कठिन किताब है, स्टेला मायरस है एक किताब का नाम, अम, उनके लेखक का नाम बताता हूँ।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
ले अगर यही मैं तीन साल पहले वो किताब पढ़ता तो मैं वो सर पे पटक के मार देता, क्या भैया मैं नहीं पढ़ सकता। लेकिन अब मैं वो किताब पढ़ी है, मैं स्पीति में ट्रैवल कर रहा था, मैंने पैसेंजर और स्टेला मायरस दोनों पढ़ी, अद्भुत किताब लगी मुझे। लेकिन अभी भी बोल रहा हूँ बहुत कठिन किताब है, आप उसको डायरेक्ट किसी पहले लेखक को दे दोगे, पहले पढ़ने वाले को, तो क्या होता है ना, हर चीज़ आप जैसे एंटरटेनमेंट है ना, आपको खुद
नहीं नहीं आप तैयारी के साथ पढ़नी पड़ती है कई किताब। हम्म। हम्म।
सीखना पड़ेगा कि क्या आपको एंटरटेन करता है अब, और आप जितना डिमांड करेंगे उतना बेहतर कला की तरफ आप जाएंगे। हम लोग क्या है ना, अपने ही अपने ही अंदर का एंटरटेनमेंट डिमांड नहीं करते हैं, हम छोटे में एंटरटेन हो जाते हैं, हम रील में एंटरटेन हो जाते हैं। तो हमने अपना जीवन इतना टुच्चा बना दिया है क्योंकि हम हम कह रहे हैं अरे अरे तुम केले के छिलके के छिलके पे पैर रख के फिसल जाओ, हम हंस देंगे, तुम मेहनत मत करो।
हम्म। हम्म।
मैं डिमांड करता हूँ कि अगर मुझे एंटरटेन करना है, राइट बेटर, तो मैं ढूंढता हूँ, फिर मैं किनो फिर मेरे को जाना पड़ता है।
मेहनत करी भाई।
तो मुझे अपने एंटरटेनमेंट को बड़ा करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। और अब अब भैया आपको कुछ अच्छा ही करना पड़ेगा तभी आप मुझे एंटरटेन कर पाओगे, और मुझे भी कुछ अच्छा ढूंढना पड़ेगा जो मुझे नया
मेहनत दोनों तरफ से होगी। आप पे एक आरोप है, आप अपने पात्रों को उनकी प्रेमिकाओं से दूर कर देते हैं।
है।
हाँ, पढ़ने वाले तो कह रहे हैं,
अच्छा, क्यों मैंने क्या कहते हैं, रूह में तो बेचारी इति और उदय को मिला दिया वापस, जो इति उदय पहले वो थे।
तो ये अपवाद होगा, बीच बीच में दूर तो कर देते हैं, आप खुद भी दूर हो जाते हैं, यात्रा वृत्तांतों में भी होता है ये।
कर देते हो क्या? हाँ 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 हाँ
हालांकि वहां तो जरूरत भी होती है, नहीं तो आप आगे कैसे बढ़ेंगे, लेकिन जवाब तो देना चाहिए ना किसी का, अगर कोई पुकारे पीछे से।
हाँ हाँ हाँ, ये बात तो है। कुछ है शायद, मुझे ऐसा लगता है कि कहानी पूरी होके लोग भूल जाते हैं। कहानी जब पूरी नहीं होती तो जैसे कैथरीन लोगों को याद है, अगर कैथरीन से मैं मिल लेता और साथ हम घूम लेते तो कैथरीन याद नहीं रहती, कैथरीन एक और कोई पात्र हो जाती।
हम्म। हम्म।
अभी कैथरीन याद है इसलिए मैंने पतझड़ में कैथरीन को वापस लाया और भूमिका में लिखी मैंने कैथरीन, और उसको लिखना मुझे अद्भुत लगा कि कैथरीन ने ही मुझे दिशा दी कि जाओ कोपेनहेगन।
आप मल्टीवर्स बना रहे हैं?
<laughs> I hope actually बहुत क...
Korea उसमें दिखता है फिर आगे चल के जब आप जर्मनी और फ्रांस घूम रहे हैं।
फिर आगे चल के दिखता है फ्रांस घूम रहा है, तब वो मैं जंघे से वापस मिलता हूँ और
हम्म। स्काइप कॉल नहीं कर रहे आप।
अद्भुत है। लेकिन ये कितनी सुंदर बातें हैं कि मेरे जीवन में ऐसे सब लोग आए हैं जिनको लिखा जा सके और जो दूसरे लोग को इंटरेस्ट हो कि जैसे कई लोग हैं जो जंघे से मिलना चाहते हैं। मैंने जंघे को बोला है कि you have no idea how how loved you are in India. Am I am I seriously Manav? Yes you are.
अ, दो चार जगह सजेस्ट कर दीजिए जो आपको लगती हैं कि अ, कभी तो जाना चाहिए लोगों को, देखना चाहिए। सबकी इंटरेस्ट की अलग होती है मैं जानता हूँ, पर फिर भी आपको जो लगता है।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, मुझे लगता है कि हम लोग सब ना बहुत भीड़ में रहते हैं, तो ऐसी कोई भी जगह जहाँ ह्यूमन बींग्स दिखते हैं आपको ज़्यादा, वहीं आप चले गए एक भीड़ से निकल के दूसरी भीड़ में, तो वो बड़ी मूर्खता है।
हम्म।
एक तो वहाँ ना जाएं कभी, और दूसरा अगर मान लो कहीं आप जाते हैं, जैसे मैंने बोला कि आपने अगर प्लान बनाया कि अब गोवा जाएंगे दस दिन बाद, तो गोवा जाके आप क्या करेंगे ना, उसके चित्र हैं आपके पास कि to be happy I have to do these four things. The moment you know कि उस जगह जाके मैं ये करूँगा और आप वही करेंगे जाके, तो वहाँ मत जाइए आप, क्योंकि आप जा चुके हैं अपने दिमाग में वहाँ। अगर वो जगह और आप अनजान हैं और वहाँ मिलके ही आप एक दूसरे को जान रहे हैं, वो यात्रा सबसे अच्छी यात्रा है।
हम्म।
तो इसलिए मैं कभी भी किसी शहर में जाता हूँ उसको गूगल नहीं करता हूँ, उसके बारे में पता नहीं करता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है मैं चीट कर रहा हूँ शहर से, क्योंकि वो शहर मुझे नहीं जानता है, मैं उसके बारे में ज़्यादा जानता हूँ, ये गलत है। मैं जाऊँ और वहीं पता करें एक दूसरे से कि भाई क्या चल रहा है बताओ।
हम्म।
तो ऐसी यात्राएं करनी चाहिए।
हाँ, मतलब बहुत सारे शहर ऐसे हो सकते हैं जिनके बारे में मत ही जानो, पहुंचो।
तो इसलिए ना स्पेस स्पेस इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है how you travel.
हम्म। हम्म।
अगर तुम पहले ही पता है वहाँ जाके ये करोगे तो उस जगह जाना ही नहीं है, वो तो मतलब समय खर्च है। ये वैसा ही है कि मुझे पूरी कहानी पता है, मुझे उस किताब का अंत पता है और मैं लिख दूँ, उससे बोरिंग Writing नहीं है कोई।
अनप्रेडिक्टेबल में जो सौंदर्य है।
मतलब मेरा मेरा लिखने का जो लेबर है वो लेबर नहीं होना चाहिए ना, मेरा वैसा ही होना चाहिए जैसा आप किताब उठाएं कि आगे क्या हुआ, वैसे ही मेरा लिखा होना चाहिए आगे क्या हुआ।
हम्म। आपने एक लाइन लिखी थी, मैंने नोट कर ली कि बोलूँगा। आपने लिखा था, उस यात्रा का मतलब ही क्या जिसमें मैं किसी को बदलने की कोशिश करूं।
हम्म। ये तो जीवन में भी है कि जीवन की जो यात्रा का मतलब क्या है कि मैं किसी को बदलने की कोशिश करूं, क्योंकि हम जैसे आप और मैं अब हम पहली बार मिले हैं, आपको लगा हमारी पक्की दोस्ती होनी चाहिए, फिर हम रोज़ ही मिलने लगे, फिर आपने पंद्रहवें दिन बोला यार मानो ये जो तू बीच बीच में गालियाँ दे देता है ना वो मत दिया कर, यहाँ से आपने शुरू कर दिया मुझे ना।
हम्म। हम्म।
तो हम अपने जीवन में सबके साथ यही करते हैं, हम सबको अद्भुत लोगों को साधारण बना के सामान्य करके उससे बोर हो जाते हैं।
वो अद्भुत से शुरू होता है। तो क्या है ना, हम इतने ज़्यादा ख़राब आदमी है ना कि जैसे एक टेंडेंसी है कि सबसे सुंदर चीज़ को हम तोड़ के देखना चाहते हैं।
हम्म।
तो वो ब्रूटैलिटी जो हमारे हाँ तो हम लोग सबसे सुंदर चीज़ को, तभी हमारे यहाँ औरतों का हाल बहुत ख़राब है।
मैंने छोटी कारें बहुत तोड़ी हैं। हम्म। खुद खराब करते हैं फिर कहेंगे कि हम्म, मज़ा नहीं आ रहा।
हम्म तो बहुत अद्भुत है।
कस्टमाइज ना करें जो कहती हूँ।
मतलब
हम्म। ऐसे ही था कि छोटी छोटी व्यस्तताएं आदमी को कॉकरोच बना देती हैं। हम्म, और ऐसा ही था कि मैं बहुत बूढ़ा होना चाहता हूँ।
और छोटी छोटी
तुम इशारा कर रहे हो कि ना खाना खाना है? हाँ मुझे पता है, मैं आपको मुक्त ही कर रहा हूँ एक दो और सवालों के बाद।
कोई बात हम्म
ना हाँ, जाना भी है, खाना भी खाना है, ये तो मैं जानता हूँ। अच्छा, आपने कॉपीराइट मुक्त कर दिया आपने बहुत सारे नाटकों को, है ना? इंस्टा पे मैं देख रहा था।
सारे लिख लिखे को मेरे।
हम्म, सारे लिखे हुए कर दिया।
हाँ कॉपी लेफ़्ट है एक्सपेरिमेंटल के लिए। तो कोई भी आदमी जो किसी भी तरीके का एक्सपेरिमेंट करे लाइक मतलब
अच्छा, हाँ, इसका कोई नाटक बना ले, नाटक का कोई कुछ बना ले,
सब फ्री है। क्योंकि क्या है कि मेल के जवाब दे दे कि, कि हाँ आपको परमिशन है, ये इतना दो कितना इतने मेल करते हैं लोग। मैं कहा ये है भैया मत करो मेल।
तो इसमें कुछ लोग नाराज भी हुए आपसे, कई लेखक?
बहुत लेखक नाराज़ हुए शुरू में जब मैंने पहली बार ये किया।
हम्म, क्या कह रहे हो?
कहते कि तुम ही जैसे लोगों के कारण लेखकों की इज्जत नहीं है और उनको पैसा नहीं कोई देता है। मैंने कहा लेकिन मैंने कभी किसी लेखक से पूछा ही नहीं था जब हम कॉलेज में प्लेस करते थे करते थे। Theatre में आप, मैं ये मतलब अमेरिका में Theatre में बहुत पैसा है, स्टेट स्पॉन्सर्ड है। ग्रीस में आपको पता है एक लेखक से एक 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 Theatre वाले से मैं मिला था, ग्रीस का था वो, उसको एक फेलोशिप मिली थी।
हम्म,
उस फेलोशिप का नाम था रिकवरी फेलोशिप। उसने एक प्ले किया था, दो साल की फेलोशिप थी कि तू रिकवर कर रहा है उस काम से।
अद्भुत है ये।
अब मतलब ये होता तो तुम उससे हमारे देश कंपेयर कर रहे हो,
मतलब आपने जो किया उससे बाहर आने के लिए आपको हम फेलोशिप देंगे, निकलो बाहर दो साल में <laughs> कुछ नया करो।
आपको दो नहीं, लेकिन ये बहुत अद्भुत रिस्पेक्ट है। बट मेरे को ऐसा लगता है कि हमारा देश नहीं है वो, हमारे देश में Theatre की औकात नहीं है, राइटरों की औकात नहीं है।
हाँ बिल्कुल,
तो उसमें मैं अगर ये बोलूं कि भाई कॉलेज में एक लड़के फेस्टिवल कर रहे हैं और एक प्ले करना चाहते हैं, मेरे को पैसा दो। अरे उनके पास एक प्रॉपर्टी लाने के पैसे नहीं है जो हमारे पास भी नहीं होते थे, तो और क्या दे देंगे, पाँच सौ रुपये, आठ सौ रुपये, ये आप सोचो, लेकिन at least they have thought about कि भाई मत मुगालते मिलाओ, दे दो उनको, करने दो। और नहीं तो क्या मैं अपने मरने का वेट करूं कि मेरे मरने के इतने साल बाद ये फ्री होगा और फिर मुझे लगेगा चलो फिर ठीक है, अब इतने साल हो गए मरे हुए मुझे, अब तुम कुछ भी करो।
फिर फ्री होगा, अब चलता है पचास साल बाद चला लो,
अरे मेरे सामने एक वाट लगा दे मेरी Writing की, मुझे कोई दिक्कत नहीं है ऐसा।
अपनी चॉइस होनी भी चाहिए। अच्छा, कुछ लोगों ने क्या, कुछ लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे सवाल भेजे थे, जल्दी जल्दी कोशिश करते हैं, और मैंने प-, पहले पढ़े भी नहीं है, तो मैं देखता हूँ। अंकिता चौहान ने पूछा था कि आपने नाटक लिखे, कहानियाँ लिखी, यात्रा संस्मरण, कविताएं भी, आप किस विधा में खुद को सहज या कहें आज़ाद पाते हैं? ऐसा लेखन जहां आप खुद को एडिट या एस्थेटिकली एडिट करने की ज़रूरत महसूस नहीं करते।
पता नहीं वो जैसे कई बार नाटक कर रहा होता हूँ उसको एडिट करते हुए करने में मज़ा आता है। आ, तुम्हारे बारे में नाटक किया जिसमें मैंने लिखा ही नहीं मैंने वहीं स्टेज पे प्ले बनाया। अभी एक प्ले बना रहा हूँ प्रेम कबूतर उसमें वहीं बैठ लिख रहा हूँ मैं Writing कर नहीं रहा हूँ।
हम्म हम्म।
तो क्या होता है ना कि ऐसा नहीं है कि हाँ तो ऐसा नहीं है कि मैं असल में मैं बहुत सोच के कुछ नहीं करता हूँ मैं बहुत इंस्टिंक्टिव हूँ।
प्रेम कबूतर बहुत सुंदर है, बहुत प्यारा है,
त्रासदी जो अभी हम हम लोग प्ले कर रहे हैं जो बहुत लोग देख रहे हैं वो मैंने एक दिन सोचा और जिस दिन हमने नाटक पे काम करना चालू किया उसके एक महीने में हम दस शो कर चुके थे उसके। तो इट्स वेरी नहीं बट वेरी इंस्टिंक्टिव हूँ कि मेरे पास पूरा और आपको ऐसा लगता है कि अरे ये तो अभी कर दिया नहीं कई सालों से ये चीज़ मेरे दिमाग में चल रही थी।
बहुत प्रोडक्टिव है आप, इतनी तेज। हाँ, पक रही है।
हम्म, तो जैसे अभी कुछ Writing है जो मेरे फोल्डर हैं जो दसियों साल से मैंने कुछ मतलब बारह पंद्रह प्ले तो ऐसी अधूरे और अंत के पास पड़े हुए हैं।
और आप तो एक साथ दो किताबें तीन किताबें लिखते हैं।
मैं किताबें भी कविता भी नाटक भी मेरे फोल्डर खुले रहते हैं लैपटॉप में तो
प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट की तरह नहीं है कि भाई इसे तो पूरा ही करना है मुझे उस तारीख तक, नहीं हो सकता।
वो और मेरे बीच का संबंध है।
हाँ,
तो वो संबंध कभी अच्छा रहता है तो लिख जाता हूँ नहीं रहता है तो मैं बोलता हूँ चिल चिल बाद में बात करेंगे।
हो जाएगा। मुझे पता नहीं इस पे नाम तो लिखा नहीं है भाई साहब ने, पर पूछा है किसी ने कि यात्रा का खर्चा एक यात्री के लिए कितना होता है, मतलब जो यात्रा आप करते हैं उनसे हम सीखते क्या हैं?
उनसे ये है कि पहला है या तो आप यात्री हो या तो यात्री नहीं हो तो उससे पैसे का कोई संबंध नहीं है।
हम्म
जब मेरे पास बिल्कुल पैसे नहीं थे तो मैंने सबसे ज़्यादा यात्राएं की हैं अपने दोस्तों के घरों में रह रह के, दोस्तों के दोस्तों के घरों पे रह रह के। मेरे को याद है मैंने 2006 में मैं और मेरा दोस्त है, हम दोनों ने एक महीने उत्तराखंड घूमा है।
हम्म।
कुल मिला उसको ये पता था कि मेरे पास पाँच हज़ार रुपये हैं, जबकि मेरे पास दो हज़ार रुपये थे, और मुझे पता था इसके पास हज़ार रुपये तो होंगे ही, जबकि उसके पाँच सौ रुपये थे।
हम्म
तो कुल मिला के ढाई हज़ार रुपये में हम एक महीना उत्तरांचल में रहे हैं और हर जगह रहे हैं, मतलब मुंशियारी से लेके हर जगह, वो सब दोस्त के दोस्त, दोस्त का दोस्त, उसके घर, उसके घर। लेकिन क्या ना, हम यात्रा करना चाहते थे, तो उसमें कुछ आपको हर आदमी सहायता, और इंडिया इतना अद्भुत है, आप जाओ खाना फ्री कोई खिला देगा, चाय पिला देगा, चार अच्छी बातें कर लोगे, अगर आपने पढ़े लिखे हो, दो कहानी सुना दो, एक वो कर दो, एक ब्रेख्त की बात बोल दो, एक चेखव की बात बोल दो, कोई भी आपको कुछ भी दे।
हम्म। हो गया वसूल उसका तो।
और अद्भुत लोग हैं, बहुत प्रेम है, मतलब ये दुनिया अच्छे ही लोगों से चल रही है, क्योंकि बुरे लोग सिर्फ आपके यहाँ आज तक में हेडलाइन बनाते हैं, पर अच्छे लोग नहीं आते आपके कहीं भी आप, लेकिन अच्छे लोग ज़्यादा हैं, 99% एक्चुअली अच्छे लोग हैं, वो 1% आपकी हेडलाइन बना देते हैं, आपका उन्हीं से खबर है, लेकिन असल में ज़्यादा अच्छे लोग हैं।
हम्म। सच, उन्हीं से खबर है,
आप ट्रैवल करते हैं तो पता लगता है आपको, नहीं तो वो आप घर में बैठ के ही बोलते रहते हैं, यार दुनिया कहाँ जा रही है, ये दुनिया कितनी ख़राब हो रही है, क्योंकि आप खबर पर जान, आप जाओ ना वहाँ, आप देखो किसी ने 500 पेड़ लगाए हैं, किसी ने 1000 पेड़ लगाए हैं, कोई आदमी सिर्फ यही काम, कुछ आदमी जानवरों के लिए कुछ काम कर रहा है, लेकिन उसके, उसका आपने इंस्टाग्राम पे एक स्टोरी भी नहीं देखी होगी उसकी, क्योंकि आती नहीं है वो।
क्योंकि हम तो खबर पढ़ रहे हैं, बाहर तो जा नहीं रहे हैं। कोई कोई गंगा साफ कर रहा है, यही सब बातें हैं। सच सच।
आस्था मिश्रा है बलरामपुर यूपी से। manav kaul के भीतर कश्मीरियत की कसक बाकी है या एक अदाकार की तड़प जो उन्हें लिखने पर मजबूर करता है? क्या है ऐसा जो उन्हें लिखने के लिए प्रेरणा देता है और कैसी परिस्थितियों में उन्हें कब और क्यों लगा कि उन्हें लिखना चाहिए? ये आधा दर्जन सवाल हैं।
ठीक है, इसका एक बढ़िया जवाब है जो मैं एक बार बता चुका हूँ।
हाँ।
एक बार चेखव जो है
हम्म।
इंटरव्यू दे रहे थे, तो इंटरव्यू वाले ने चेखव से पूछा कि सर आखिरी सवाल इंपॉर्टेंट, आपको इंस्पिरेशन कहाँ से मिलती है लिखने की? तो ये बोलता है कि चेखव बोलते हैं कि कल तुम आओगे ना तो एस्ट्रे पे मैं एक कहानी लिख दूंगा। कहते हैं इंस्पिरेशन नहीं है, ये मेरा जॉब है, I write, I write with lot of hard work. तो क्या है कि मैं इस पे भी कहानी लिख सकता हूँ क्योंकि मैं लिखता हूँ, मैं यही करता हूँ।
हम्म।
तो इसको जो एक रोमांटिसाइज कर दिया गया है ना कि ये एक ऐसी चीज़ है जो कुछ लोग करते हैं ऐसे करके सोच के या पीड़ा में रह के। मैं जितना सुखी रहता हूँ, जितना मेरी पर्सनल लाइफ अद्भुत है, मैं उतना ज़्यादा लिखता हूँ। मैंने पिछले कुछ सालों में ज़्यादा लिखना इसलिए शुरू किया है क्योंकि मेरी पर्सनल लाइफ अद्भुत है।
हम्म।
जीना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सब बाय प्रोडक्ट है। आपका जीना अच्छा नहीं है, ये सब खराब है। और आप जिन भी राइटरों को आपने रोमांटिसाइज किया है कि वो देखो तड़प तड़प के मर गया, उन्होंने कुल मिला के छः चीज़ें या चार चीज़ें या दो चीज़ें लिखी हैं अच्छी, बस, क्योंकि वो उन्होंने अपनी लाइफ गर्द करके रखी थी।
हम्म।
मतलब मैं नाम नहीं लूंगा कई भाई शायरों के, कई उनके, उनकी कुल मिला के चार शायरी अच्छी, पांच है, लेकिन आपने सिर्फ रोमांटिसाइज किया है क्योंकि वैन गॉग की कहानी अगर आप बेचोगे तो वैन गॉग की पेंटिंग महंगी बिकेगी।
हाँ, मैं भी नहीं ले रहा। सही है। हम्म। आ गया था मेरे दिमाग में उसका नाम।
अगर वैन गॉग की पेंटिंग नहीं, आप, आप कहानी नहीं बेचोगे, वैन गॉग
एक्चुअली वैन गॉग की कहानी पता चलने के बाद ही उनकी पेंटिंग बिकनी शुरू भी हुई, उसके पहले लोगों ने तवज्जो भी नहीं दी।
नहीं, लेकिन लेकिन वो लेकिन वो सोसाइटी है, वो वो अमीर आदमी है जिसके पास उसकी पेंटिंग है और वो कहानी को फ्लोट करता है आपके सामने और आप कहते हो कि यार कितना बड़ा है, अब ये खरीद ले ले।
हाँ। हम्म।
तो आदमी है, ये बहुत अद्भुत बात है। इसलिए आपका सुखी, आपका अद्भुत जीना ज़्यादा ज़रूरी है।
अनमोल राणा ने पूछा है कि is art without audience is art. मेरे एक दोस्त ने जो वोकल आर्टिस्ट है ये कहा था कि आर्ट को ऑडियंस की ज़रूरत नहीं होती, मगर मेरा कहना ये है कि अगर कोई आपके काम को अप्रिशिएट करने वाला ना हो, that doesn't mean to be art. आप क्या कहते हैं?
कि मैं सोचता हूँ इसलिए मैं हूँ।
हम्म।
तो अगर आप नहीं सोचे तो आप कहाँ हैं?
हम्म।
ये सवाल ज़्यादा बड़ा है। आप नहीं सोच रहे हैं, आप कहाँ हैं? आप हैं। तो ये जो ये जो पूरा का पूरा गेम है, तो इसका दूसरा पहलू ये है, मैं जानता हूँ कहाँ जा रही है बात, कि आपने आर्ट बनाया, ऑडियंस की ज़रूरत है तभी आर्ट सक्सेसफुल है। फिर आप अगला बोलेंगे कि फिर लेकिन ऑडियंस आपका आर्ट देख के बोर हो जाती है, तो ऑडियंस को जो चाहिए आप वो देना चाहिए ना आपको। फिर ऑडियंस है भीड़, फिर भीड़ जो चाहती है, भीड़ हंसना चाहती है, तो आप जोकर हो, अंत में वो आपको जोकर ही बना देगी। तो गुरु ये बात मानो, आप अपने लिए कर रहे हो, ये आई थिंक काफका ने बात कही है कि जो जो डोर है, आप पूरी ज़िंदगी वो दरवाज़ा खोलना चाहते हो, धक्का दे दे के थक जाते हो, दरवाज़ा खुलता नहीं है। बहुत लेट रियलाइज़ होता है कि दरवाज़ा अंदर की तरफ खुलता है। तो आर्टिस्टिक जर्नी इनवर्ड है, आउटवर्ड नहीं है। आउटवर्ड झूठ है सब। तो आपकी जितना निजी चीज़ उतनी यूनिवर्सल होती है ना, तो आप निजी में जितना अद्भुत हो उतना यूनिवर्स। जैसे रस्कोलनिकोव, जो मैं बोलता भी हूँ रस्कोलनिकोव या ग्रिगोर सेमसा या स्ट्रेंजर, वो कहीं कहीं लिखी बात रहे, मैं चौल में बैठ के पढ़ रहा हूँ और मेरे को लगता है मेरी बात कैसे लिख रहा है, लेकिन वो फ्रांस, मेरे को पता नहीं फ्रांस है कहाँ उस समय, मुझे पता नहीं था जर्मनी कहाँ है, मुझे पता भी नहीं सेंट पीटर्सबर्ग कहाँ है, लेकिन वो मेरी बात लगती है वो, क्योंकि वो उनकी बहुत पर्सनल बात है।
नहीं, मेरी बात हो रही है।
तो गुरु अपने पे रहो, ये वाली बातों पे तो तब जाना जब पच्चीस किताब लिख दो, फिर बोलो कि अब मैं बताता हूँ।
हम्म।
पहले शुरू तो करो, बहुत लंबी यात्रा है।
हम्म। और बहुत सारे सवाल हैं लेकिन हम्म, हाँ।
मुख्य
मतलब मैंने कहा था कि गुच्छा बना लेना, भाई साहब ने ऐसे ही दे दिया मुझे, क्योंकि इसमें फिल्मों और नाटक पता नहीं क्या क्या बहुत सारे सवाल तो हैं। पर यह बता दीजिए कि पहाड़ों में लाइब्रेरी खोलने का इरादा था आपका, और है, और चाय की दुकान भी है ना?
हाँ है कॉफ़ी शॉप और एक एक मेरे को लगा एक्चुअली एक एक बड़ी इच्छा है मेरी, लेकिन मैं वो हो नहीं पाएगा पूरी क्योंकि मैं तो टिकता नहीं हूँ एक जगह।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक इच्छा थी कि अलग अलग आर्ट फील्ड के लोग ना, जैसे पॉटरी जो करता है, पेंटर जो है, एक राइटर जो है, एक फिल्म मेकर जो है, एक एडिटर जो है, एक लिरिसिस्ट जो है, उनको एक जगह होनी चाहिए जहाँ आके वो साथ रह सकें।
हम्म।
तो उसमें क्या है ना कि पॉटरी और राइटिंग के बीच का संबंध पता लगना चाहिए।
हम्म।
एक लिरिक्स तो आ, आ, समस्या क्या है ना कि सारा आर्ट जो फील्ड है ना वो एक दूसरे से बहुत जुदा है, वो थोड़ा पास आ जाए और इंटरेक्ट करने के लिए एक जगह मिले। मुझे वो चाहिए कि ऐसी एक स्पेस बनानी थी कि जहाँ पे एक पॉटरी आके एक महीने काम कर रहा है, आपको अगर आना है उसके साथ रह सकते हो, शाम को तो मिलोगे ही। या एक मैं हूँ, मैं एक महीने कहीं जाके रहता हूँ तो ओपन है, चार और शैक हैं, आप आके रहो। तो एक राइटर से, लेकिन स्ट्रिक्टली आर्टिस्ट होना चाहिए कोई, या तो आप फोटोग्राफर हो या कुछ हो, तो एटलीस्ट सबको एक दूसरे को कुछ मिले उससे। ये कितनी अद्भुत बात है, कोई क्यों नहीं खोल रहा है ऐसा?
जैसे मैं हाँ।
मैं तो नहीं खोल पा रहा हूँ।
नहीं, आप ही आप आप ही खोलने की कोशिश कीजिए, क्योंकि मैं देख रहा था आपने ना ये लिखा भी था, जैसे आप बहुत बोझिल महसूस कर रहे हैं किसी दिन, तो किसी म्यूजियम में चले गए, कुछ अच्छा आर्ट देख लिया, अब आपके अंदर है, अब मैं बढ़िया लिखता हूँ, तो कैसे संक्रामक है?
हम्म, वो लेकिन लेकिन कितना जैसे मैं जब कोरिया में था, मैं पेंटर्स ही पेंटर्स के साथ था और मुझे इतना मज़ा आ रहा था उनसे बात करने में, क्योंकि उनके शब्द अलग हैं, उनकी भाषा अलग है, वो रंग में सोचते हैं।
हम्म।
तो आपको आपकी पेंट, आपकी राइटिंग में रंग आ गए, नहीं तो कभी नहीं थे रंग मेरी राइटिंग में।
रंग आ गया, सच है।
तो मुझे लगा कि, कि कितनी ज़रूरी है ये बात।
स्मिता सम्यक, लेखकों के ऊपर उनके प्रिय या आदर्श लेखकों का प्रभाव कई बार हावी रहता है, कम से कम शुरुआती लेखन में। मानव इससे खुद को बचाने के लिए कोई कोशिश करते हैं या लेखन की स्वाभाविक प्रक्रिया से गुजरते हुए इससे मुक्त हो गए?
मैं सोचता ही नहीं हूँ यार, ये आप लोग,
<laughs> ये तो दूसरों का काम है सोचना।
हाँ, मुझे, मुझे लिखने में बहुत मज़ा आता है, अगर लोग पढ़ते हैं ये बहुत अच्छी बात है तो, लेकिन हाँ लिखने का मज़ा है।
हम्म। मानव जी से पूछा है ममता जी ने कि देश विदेश पहाड़ जंगल खूब घूमते हैं, वहाँ से कहानियाँ बुनते हैं, क्या मैदान और ख़ासकर यूपी के ज़िलों में घूमने उन पर लिखने का कभी मन नहीं किया? और कहिएगा उनसे कि अमेठी के अग्रसर गांव में उनका बुलावा है।
नहीं, कभी जाएंगे उनके घर पे, कमरा किराए पे लेके बैठ के लिखेंगे। मतलब हाँ, मेरे को ऐसा कुछ, ऐसा कुछ है नहीं, मैं बहुत सोचता अभी मेरे को एलेना फरांटे
प्लानिंग से नहीं करते, जो होगा होगा,
यार वही है कि जैसे जब मैंने, मैं मान लो अभी नौ से घाट पढ़ रहा हूँ, आप बोल रहे हैं कि आपने ये नहीं पढ़ा, एक ही लाइफ है मेरी, मैं कुछ किताबें नहीं पढ़ पाऊंगा लाइफ में, तो मैं नहीं पढ़ूंगा, उसमें क्या है, मैं कहीं जा ही नहीं पाऊंगा, वो था ही नहीं मेरे लिए, एग्जिस्ट ही नहीं किया मेरे लिए।
सब नहीं हो सकता, कुछ हमेशा छूट ही जाएगा। हाँ चलिए, तो अंत में इस podcast को कंक्लूड कर देते हैं, बहुत सारे लोग आपके इंतज़ार में हैं।
बहुत भूख भी लग रही है। अरे गजब पोहा मिलता है बाहर, देखा आप इंदौरी पोहा, आज दो, दो प्लेट खाया मैंने, मजा आ गया।
हाँ हम तो खाते ही हैं, अभी खाया तो अब खाना खाइएगा।
Thank you, thank you so much, thank you भाई।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और अब Theatre देखने जाएंगे जो लगा है आपने बताया।
इक्कीस, इक्कीस और बाईस सबका मुंह दिखना चाहिए मुझे वहाँ।
हाँ हाँ, तो आएंगे आपसे मिलने। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, इतने धैर्य से सुना। और मेरा ख्याल है मुझे तो नहीं पता चला, बातचीत लंबी थी, छोटी लगी, मगर जिन्हें लगी भी होगी वो बहुत समृद्ध हुए होंगे, रेफरेंसेस बहुत मिले होंगे आज। बहुत शुक्रिया manav kaul जी आपका, बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you, thank you so much, thank you.
अगले गुरुवार हाजिर होंगे। और अंत में वही प्रार्थना, एक लाख सब्सक्राइबर से थोड़े दूर रह गए हम, हम वीडियो में ताज़े ताज़े आए हैं ना, तो मेरा कहना है कि आप ही कह दो।
अच्छा कर लो भैया।
हाँ तो प्लीज़ कर लो भैया।
<laughs>
Thank you so much.